तो चलिए nlm का नेक्स्ट लेक्चर हम शुरू करते हैं। पिछली जो क्लास थी उसमें आप सबने बेसिक जो हमारे पास में constraint motion है उसकी बहुत अच्छे से इंफॉर्मेशन गैदर करी है। साथ ही आपने kinematics भी बहुत अच्छे से कवर कर लिया होगा और kinematics कवर करने के बाद ही आप इस लेक्चर पर आ रहे होंगे। देखिए जो आज की क्लास रहेगी ना, ये आपका आगे के जितने भी चैप्टर्स आएंगे उनका एक बेस तैयार करेगी, एक माइंड मैप तैयार करेगी, कहूं तो एक ब्लूप्रिंट तैयार करेगी एक छोटे से कंसेप्ट को लेकर फोर्स। और force throughout the physics हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनी रहती है और हमेशा इससे जोड़कर हमें बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ने भी पड़ते हैं। तो देखो जो फोर्स आप लोगों ने पढ़ी है ना, मैं उन इतनी डेप्थ में उनके अंदर मैं नहीं लेके जाऊंगा क्योंकि हमारा मेन मोटिव यहाँ पर आपके न्यूमेरिकल सोल्व करवाना है और न्यूमेरिकल्स की अप्रोच समझना है कि कैसे हमें न्यूमेरिकल्स की अप्रोच करनी चाहिए। तो बेसिक बेसिक मैं शुरुआत करूं अगर आप लोगों से, तो आपने kinematics में पढ़ा था कि हमारे पास में एक कंसेप्ट आया था डिस्टेंस का, फिर आया हमारे पास में डिस्प्लेसमेंट का, और जब हमने ये पूरा दोनों चीजें कवर कर ली थी तो यहां से आप लोगों ने एक और तैयार किया चीजें कि डिस्टेंस के साथ में एक रिलेट करती है चीज स्पीड, और स्पीड के डिस्प्लेसमेंट के साथ में जो कंसिडर करते हैं हम उसको वेलोसिटी के नाम से डिफाइन किया था। और वेलोसिटी को जब आपने डिफाइन किया तो यहां पर आपने दो बड़ी खूबसूरत चीज बताई कि इसके पास में एक मैग्नीट्यूड होता है और दूसरा इसके पास में डायरेक्शन होती है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं किसके ऊपर में डिपेंड कर रही होती है, ये डिस्प्लेसमेंट के ऊपर में डिपेंड कर रही होती है। Displacement is also a vector quantity. अच्छा, अब जो यहां पर आप लोग के दिमाग के अंदर में यह आना चाहिए कि कोई बॉडी क्यों डिस्प्लेसमेंट कर रही है, यानी कि क्यों वो अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस कर रही है, या फिर क्यों उस ऑब्जेक्ट के अंदर में स्पीड आ रहा है या फिर वेलोसिटी आ रहा है, कोई ना कोई तो रीजन रहा होगा ना भाई। तो वो जो भी रीजन रहा है उसी को आप लोग यहां पर जानते हैं किस नाम से, फोर्स के नाम से। और फोर्स हमारे पास में अगर एक सिंपल डेफिनेशन के अंदर मैं इसको डिफाइन करूं तो ये होता है या तो बॉडी के ऊपर में पुश हो रहा हो या फिर पुल हो रहा हो। बस इतनी डेफिनेशन आप लोग को ध्यान रखनी है और ज्यादा इसके ऊपर में आपको कोई रिसर्च नहीं करनी है। जो न्यूमेरिकल्स की अप्रोच होगी वो मैं आपको यहां पर सिखाऊंगा। तो दो चीजें समझो कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर में एक माइंड मैप तैयार करो कि कभी भी आप पुश कर रहे हो किसी ऑब्जेक्ट को तो मतलब पुश है, या फिर पुल कर रहे हो यानी कि खींच रहे हो तो पुल है। बस ये दोनों चीजें हमें किस का रिजल्ट देती हैं, फोर्स का रिजल्ट देती है। और आप अगर अपनी जर्नल लाइफ के साथ में जोड़ के देखो तो किसी चीज को धक्का देते हो, किसी चीज को एक्सकलेट करते हो, यानी कि उसके ऊपर में आप बाइक चला रहे हो, स्कूटी चला रहे हो, जो भी चला रहे हो, तो आप रेस वगैरह दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप उसके ऊपर में एक एक्सेलेरेशन दे रहे हैं या फिर फोर्स दे रहे हैं। जब तक उसके ऊपर में ताकत नहीं लगेगी तो हम नहीं कह सकते कि वो बॉडी डिस्प्लेस करे या फिर डिस्प्लेसमेंट करे, तो सॉरी डिस्प्लेसमेंट करे या फिर मेरे पास में डिस्टेंस कवर करे। तो आप ये देखो कि जितना भी kinematics पढ़ा था, kinematics का जो भी कोज था, यानी कि जो भी चीजें वहां पर पढ़ी हैं उसका जो कोज था वो कौन था, वो सबका लाने का कोज था मेरे पास में फोर्स। तो फोर्स की आपको इमेज तैयार होगी होगी। अब चलो फोर्स के ऊपर में छोटी छोटी चीजें इसकी डिफाइन कर लेते हैं। आ, थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन हम इसका कवर करते चलेंगे, बाद में न्यूमेरिकल बहुत सारे इसके अंदर मैं कवर करवाऊंगा मैं। आ, फोर्स को आप बात करें देखो जो हमारे पास में nlm होता है ना, इसको हम तीन हिस्सों के अंदर में डिवाइड करते हैं। पहला हमारे पास में constraint motion होता है, जो आप लोगों ने पीछे पढ़ लिया था। constraint motion का क्यों जरूरत पड़ती है उसकी भी इंपॉर्टेंस समझी, और आज के लेक्चर में भी उसकी इंपॉर्टेंस हम यहाँ पर समझेंगे। फिर हमें पड़ता है nlm के जो लॉज होते हैं उनके ऊपर में हमें देखना होता है। तीसरा इससे जुड़ा हुआ पोर्शन जो होता है वो फ्रिक्शन होता है। तो ये तीनों चीजें एक दूसरे से कोरिलेट होती हैं। तो पहले आपने constraint motion देखा, अब कंस्ट्रेंट का जो यूज होगा nlm के अंदर में कैसे करेंगे, यहाँ पर फोर्स के थ्रू हम उसको समझेंगे। अब फोर्स जो होती है मेरे पास में, अगर इसकी डेफिनेशन आपने बात करी तो डेफिनेशन में आपने बोल दिया आइदर पुल या फिर पुश, दो चीजें ही हमारे पास में इसकी डिफाइन होती है। ठीक है जी, अब इसकी यूनिट्स पर आ जाते हैं। तो जो फोर्स की यूनिट होती है, क्योंकि इसको न्यूटन ने डिफाइन किया था तो उन्हीं के नाम पे इसकी यूनिट जो दे दी गई है न्यूटन, अगर इसके पूरे नाम को लिखें या फिर शॉर्ट टर्म में एसआई यूनिट एन से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये कौन सी यूनिट होती है? ये एसआई यूनिट होती है। और दूसरी जो हमारे पास में सीजीएस सिस्टम के अंदर में आप इसकी यूनिट पर जाते हैं तो ये डाइन होती है, डी वाई एन ई। ठीक है भाई, अब क्या कोई रिलेशन होता है हमारे पास में न्यूटन और डाइन के अंदर में? बिल्कुल जी, ये रिलेशन बार बार पूछा गया आपके एग्जाम के अंदर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये कि एक न्यूटन जो होता है this is equal to ten की पावर फाइव डाइन। अब सभी को ये रट रखा है, सभी ने रट रखा है भाई ये वाला जो फॉर्मूला है ना, लेकिन जब इंप्लीमेंटेशन का टाइम आता है ना तो आपके हाथ पैर फूलने लग जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी कोई भी न्यूमेरिकल पढ़ रहे हो तो उसकी यूनिट्स का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है कि यूनिट्स मेरे को एक्चुअल में एग्जामिनर ने क्या दी हुई है, और अगर मेरे को सीजीएस सिस्टम के अंदर में दी गई है तो ध्यान रखना जब भी कोई न्यूमेरिकल की अप्रोच करो तो हमेशा हर यूनिट को आपको किसके अंदर में कन्वर्ट करना है, एसआई यूनिट्स के अंदर में कन्वर्ट कर लेना है। जैसे फिजिक्स की ये आ, मैं कहूँ कि आ, जो बिल्कुल एक नींव है ना, वो ये है कि अगर आपको न्यूमेरिकल्स के अंदर में अप्रोच बढ़ानी है तो उसकी यूनिट्स को कन्वर्जन आपको आना चाहिए, क्योंकि जब फिजिक्स पढ़ोगे तो बहुत छोटी छोटी यूनिट्स आप लोगों को मिलेंगी, कभी नैनोमीटर मिलेगा, कभी पिकोमीटर मिलेगा, कभी माइक्रो माइक्रो मिलेगा, इस तरह की टर्म्स आप लोगों को मिलेंगी। तो उसके अंदर में आपको अप्रोच कैसे रखनी है कि सभी यूनिट्स को आपको एसआई यूनिट के अंदर में कन्वर्ट कर लेना है। SI unit in the sense की लेंथ की आप बात करो तो लेंथ को हमेशा कन्वर्ट करना होता है हमें मीटर के अंदर में, चाहे आप उसके जो एक्सपोनेंशियल्स हैं वो लगाकर, जैसे नैनो आ गया तो टेन की पावर माइनस नाइन से करेंगे, माइक्रो आ गया तो टेन की पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, और मीटर आ गया, मिली आ गया तो टेन की पावर माइनस थ्री से कर देंगे। तो इस तरह के कन्वर्जन आपको आने चाहिए। तो लेंथ हमेशा मीटर के अंदर में, और जो मास हमारे पास में है वो किसमें कन्वर्ट होना चाहिए, वो हमेशा किलोग्राम के अंदर में लेके चलना है। और जो हमारे पास में टाइम होता है इसको हमेशा आप रिप्रेजेंट करेंगे सेकंड के अंदर में। तो तीन तरह के कन्वर्जन आपको आने चाहिए और एसआई यूनिट के अंदर से ही आपको अप्रोच अपनी चलानी पड़ेगी। ठीक है भाई, अब देखो जो फोर्स हमने पढ़ी, दो यूनिट आपने पढ़ ली और इसकी रिलेशन भी आप लोगों ने देख ली कि one newton is equal to ten की पावर फाइव डाइन होता है। अच्छा जी, अब ये तो बताओ कि फोर्स जो है यहां पर मेरे पास में एक ब्लॉक रखा हुआ है, यहां पर मेरे पास में एक ब्लॉक रखा हुआ है, एक फोर्स मैं इस डायरेक्शन में लगा रहा हूं, यानी कि एक पुश मैं इस डायरेक्शन में लगा रहा हूं और एक पुश मैं इस डायरेक्शन के अंदर में लगा रहा हूं। तो मैं ये जानना चाह रहा हूं कि क्या दोनों फोर्सेस, अगर ये मेरे पास में फर्स्ट फोर्स है और ये दूसरी फोर्स है, इससे ये ऑब्जेक्ट क्या सेम डायरेक्शन में चलेंगे? Answer is no. ये फोर्स लगेगी एक तो ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में जाएगी, ये फोर्स लगेगी तो ऑब्जेक्ट भाई नीचे की साइड में कंप्रेस होगी। तो कहीं ना कहीं जो हमने फोर्स की बात करी है वो भाई हमारे पास में दो चीज रखती है, एक तो उसके पास में हो गया मैग्नीट्यूड, दूसरा यहां पर हो गया उसका डायरेक्शन। तो दो चीजों से हमने इसको डिफाइन किया कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन है, लेकिन ये हमारी फोर्स की डेफिनेशन अभी अधूरी है। क्यों अधूरी है? तीसरा जो पॉइंट इसके अंदर में आपको फोर्स को अगर बहुत अच्छे से पढ़ना है, हालांकि अभी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी, जब हम सेंटर ऑफ मास की तरफ में जाएंगे, रोटेशनल मोशन की तरफ में जाएंगे, तब उस थर्ड पॉइंट की जरूरत पड़ती है। तो एक फोर्स को बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको, तो दो चीज तो आपको पता ही होनी चाहिए कि एक मैग्नीट्यूड और एक डायरेक्शन। NLm का हमारा काम यहीं से हो जाएगा दो चीजों को लेकर। तो डायरेक्शन और ये दोनों चीजें आ जाती हैं, तो आप कह सकते हैं कि force is a vector quantity, कोई इसमें नई चीज मैंने नहीं बताई, आप सभी को पता है। लेकिन तीसरी चीज मैं यहां पर जो बताना चाह रहा हूं वो थोड़ा सा आप लोगों को थोड़ा सा अलग लगे, वो होता है हमारे पास में point of application. Point of application यानी किसी चीज को आप कहां पर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, किस पॉइंट पर कर रहे हैं। Let us suppose मेरे पास में जो मार्कर है, इसके मैं नीचे वाले हिस्से पर बात करूं तो ये इस वाले हिस्से पर, तो ये ऑब्जेक्ट क्या होगा, अगर रखा होगा कोई बोतल वगैरह मैं बात करूं, चलो यहां पर इसको रख लेते हैं, इसको मैंने यहां से इसको फोर्स दिया, मैंने इस पॉइंट पर दिया, तो ये आप देख रहे हैं कि हॉरिजॉन्टली मेरे पास में मूव करना शुरू कर दिया। अच्छा, अगर ये ऑब्जेक्ट मेरे पास में ऐसे होता और मैं इसको इस पॉइंट पर, जो इसका टॉप मोस्ट पॉइंट है, वहां से मैं इसको फोर्स करता, तो कहीं देख रहे हैं आप ये रोटेट करने लग जाता। तो आपको ये भी डिफाइन करना चाहिए कि फोर्स का पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन क्या है, यानी कि किस पॉइंट पर आप लगा रहे हैं तो किस तरह का वो मोशन वहां पर डेवलप कर देगा। तो ये जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है ये ज्यादातर हमारे पास में यूज होता है कब, जब हम रोटेशनल मोशन की बात करते हैं। तो अभी आपका जो काम बनेगा वो सिर्फ दो चीजों से बन जाएगा फोर्स का, एक तो मेरे पास में मैग्नीट्यूड और दूसरा यहाँ पर आपको डायरेक्शन से उसकी सारी चीजें डिफाइन हो जाएंगी। ठीक है भाई, तो फोर्स का बेसिक बेसिक आपको पता लग गया। अब फोर्स से रिलेटेड हमारे पास में क्वेश्चंस कैसे डिजाइन होंगे उनके ऊपर में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज और बताऊं आपको कि फोर्स के कितने टाइप होते हैं। ये फोर्स के टाइप्स आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, हालांकि हमें अभी इनकी जरूरत नहीं पड़ेगी, एक टॉपिक किसके अंदर से जरूरत पड़ेगी। तो different different types of forces आप डिफाइन कर सकते हैं। पहला हमारे पास में जो आप सभी जानते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो हम अपने जो हमारा चैप्टर आएगा जब हमारा इलेवेंथ का कंप्लीट हो जाता है, ट्वेल्थ की जब शुरुआत होती है, तो वहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को बहुत अच्छे से समझाया जाता है और काफी लंबे चैप्टर्स होते हैं ये। फिर हमें दूसरी चीज बहुत अच्छे से पता है ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में, जो अर्थ हमें अपनी तरफ में खींचती है उसी को आप जानते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। और तीसरा जो फोर्स यहाँ पर हम बात करेंगे जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, यानी कि जो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन रहेगा वो हमारे पास में है कॉन्टैक्ट फोर्स। कौन सी फोर्स रहेगी भाई ये? Contact force, this is contact force. और चौथा जो हमारे पास में होता है, जो आप न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर में पढ़ते हैं, जिसको आप लोगों ने जाना है न्यूक्लियर फोर्स के नाम से, न्यूक्लियर N U C L E R, nuclear force के नाम से। ठीक है भाई, अब ये जो कॉन्टैक्ट फोर्स आपने यहाँ पर डिफाइन करी है, इसको हमें तीन हिस्सों में यहाँ पर तोड़कर पूरे nlm के अंदर में पढ़ना है और तीनों की बड़ी खूबसूरत चीजें आपको उनका पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन या फिर कैसे हम इनको डिफाइन करते हैं, क्या उसका मैग्नीट्यूड होगा और दूसरी क्या डायरेक्शन होगी, वो दोनों चीजें यहाँ पर आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। चलो जी, पहली कौन सी फोर्स होती है इसमें? पहली फोर्स को हम डिफाइन करते हैं इसके अंदर में नॉर्मल फोर्स। तो नॉर्मल फोर्स अच्छे से समझेंगे इसको। दूसरा जो हमारे पास में फोर्स आता है जो हमारे पास में टेंशन, और तीसरा जो फोर्स आप कॉन्टैक्ट फोर्स के नाम से जानते हैं दैट इज फ्रिक्शन। यहां पर हम दोनों चैप्टर्स इस चैप्टर के अंदर में टेंशन और नॉर्मल के Numericals भी सोल्व करेंगे और इनके कंसेप्ट को भी समझेंगे, जो कि आपके मिसकंसेप्शन बना होता है कि कैसे हमें नॉर्मल को डिफाइन करना होता है, कैसे हमारे पास में टेंशन को डिफाइन करना होता है। बहुत सारे लोग तो टेंशन की डायरेक्शन को लेकर कंफ्यूज रहते हैं, तो वो भी हम यहाँ पर अच्छे से समझेंगे। फोर्स को नॉर्मल सभी को पता है कि भाई हमारे पास में एक फोर्स लगेगी, लेकिन इनका मेन अप्रोच क्या होगी, इसकी मेन एप्लीकेशन क्या होगी, यानी कि कैसे आप इसको डिफाइन करेंगे। अगर मान लो मैंने एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर दे रखा है तब तो आप इजीली इसको बता देते हैं, लेकिन इंक्लाइंड सरफेस पे दे दिया तब क्या करेंगे, या फिर मैंने दो तीन ऑब्जेक्ट्स को आपस में जोड़ के डिफाइन कर दिया तब कैसे आप इसको डिफाइन करेंगे कि कौन सा मेरे पास में नॉर्मल फोर्स है। क्या दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में नॉर्मल फोर्स लगता है? बहुत सारे लोगों ने तो ये पढ़ा है कि अच्छा ये मेरे पास में नीचे mg लग रहा होगा और इसके अपोजिट में यहाँ पर नॉर्मल फोर्स लग रहा होगा। अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि इन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में आप बताओ क्या कोई नॉर्मल फोर्स लग रहा है, नहीं लग रहा है, तो इन सब चीजों का रीजन हमारे पास में यहां से निकल के आता है जब हम इसकी पूरी डेफिनेशन को यहां पर कवर अप करेंगे। फिर हमें टेंशन को अच्छे से पढ़ना होता है और फाइनली फ्रिक्शन के ऊपर में बहुत सारे Numericals पूछे गए हैं पिछले आपके एग्जाम्स के अंदर में। तो चलिए शुरुआत करते हैं इन्हीं चीजों को लेकर। लेकिन थोड़ा सा हमारे पास में जो चैप्टर का नाम है जिसको आप लोग जानते हैं nlm के नाम से, तो इसके लॉज भी तीन होते हैं हमारे पास में, first law, second law, third law. थोड़ा सा इनके बारे में देख लेते हैं, फिर जो फोर्सेस का बेसिक डिस्कशन था वो हम कर लेंगे। तो फर्स्ट लॉ आप नोट करो। फर्स्ट लॉ सबको पता है, बेसिक डेफिनेशन जो कि ये कहता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर आपका रुका हुआ है तो वो रुका ही रहेगा, यानी कि अगर वो रेस्ट पर है तो रेस्ट पर ही रहेगा। दूसरा ये कहता है कि हमारे पास में, मतलब इसी लॉज की जो दूसरी डेफिनेशन है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर एक एक डायरेक्शन के अंदर में वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, यानी कि वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी या कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, तो वो उसी डायरेक्शन के अंदर मूव करता रहेगा, आ, उसी वेलोसिटी से मूव करता रहेगा। और कोई भी ऑब्जेक्ट अगर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर मूव कर रहा है तो वो हमेशा उसी डायरेक्शन के अंदर में मूव करता रहेगा। ये बेसिकली इसके तीन पोस्टुलेट्स हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, अगर कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ में मूव कर रहा है तो वो उसी डायरेक्शन में मूव करता रहेगा, और पर्टिकुलर डायरेक्शन में है तो उसी डायरेक्शन में मूव करता रहेगा। कब तक? जब तक उसके ऊपर में कोई फोर्स नहीं लगाई जाती। तो बस इतनी सी कहानी इसकी ध्यान रखनी है कि कोई भी ऑब्जेक्ट आपको नेचर के अंदर में कॉमन सेंस आप लगाओ कि जो भी चीज आपको दिखती है वो वहीं पर पड़ी रहे, कोई चीज मूव कर रही है तो हमेशा मूव करती रहे, कोई एक डायरेक्शन में जा रही है तो वो एक ही डायरेक्शन में जाती रहे। कब तक? जब तक आपने कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया। ये पॉइंट आप नोट करेंगे कि उसके ऊपर में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा। एक्सटर्नल फोर्स का मतलब आपने या तो उसको पुश नहीं किया या फिर पुल नहीं किया। तो दोनों ही केसेस के अंदर में जो हमारे पास में आता है पुश और पुल के अंदर में उसको फोर्स बोलते हैं। और यहाँ से आपका पहला लॉ जो है वो डिफाइन हो जाता है। ज्यादा इसके ऊपर में आप लोगों को कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। बेसिक इसी लॉ को हम एक और नाम से भी जानते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से। ये कई बार आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि फर्स्ट लॉ है उसको क्या नाम दिया जाता है, या फिर लॉ ऑफ इनर्शिया कौन से लॉ को बोला जाता है न्यूटन लॉ के। तो पहला जो लॉ है उसी को हम बोलते हैं जो मेरे पास में लॉ ऑफ इनर्शिया बोला जाता है। ठीक है भाई, नेक्स्ट लॉ की बात कर लेता हूँ। सेकंड लॉ काफी इंपॉर्टेंट लॉ है ये, इसी के ऊपर में हमारा पूरा डिस्कशन टिका रहता है, क्योंकि यहाँ से एक टर्म निकल के आती है जिसको आप एक्सेलेरेशन के नाम से जानते हैं। हालाँकि एक्सेलेरेशन की डेफिनेशन आपने तैयार कर ली थी मेरे साथ में, और उससे पहले सेकंड लॉ से पढ़, पढ़ने से पहले एक छोटा सा टर्म इसमें आप लोग ध्यान रखेंगे, मोमेंटम को डिफाइन करते हैं। अब मोमेंटम मेरे को नहीं लगता कि हर किसी को इसकी एक फिजिकल सिग्निफिकेंस पता होगा कि ये हमारे लिए प्रैक्टिकली आप इसको सोचना चाहें तो क्या मोमेंटम होता है। सबने फॉर्मूला पढ़ा है कि P that is equal to mass into में वेलोसिटी, ये मेरे पास में एक फॉर्मूला होता है। ठीक है भाई, अब ये जो मास और वेलोसिटी है बेसिकली डिफाइन क्या करना चाह रहे हैं, यानी कि जो मोमेंटम है वो मुझे क्या डिफाइन करना चाहता है। मोमेंटम की एक सिंपल सी डेफिनेशन आप याद कर लो कि मोमेंटम अपने आप में ये होता है कि उसके पास में, ऑब्जेक्ट के पास में कितनी कैपेबिलिटी है या एबिलिटी है टू हर्ट, यानी किसी को चोट पहुँचाने की कितनी एबिलिटी है। Let us suppose कि यहाँ पर आप बैठे हुए हैं और दो मैं सिनेरियो ले रहा हूं आप लोगों के, और मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास है वन के जी, मेरे पास में वन के जी है, उस वन के जी को मैं इतनी हाइट से आपके सर के ऊपर में फेंक रहा हूं, यहां से मैंने आपके ऊपर में डाल दिया, यानी कि ये मैंने वन मीटर की डिस्टेंस ली और यहाँ से मैंने इसका वन के जी वाली बोतल को आपके सर के ऊपर में फेंक, ऊपर से मैंने इसके ऊपर में छोड़ दी। ठीक है भाई, अब दूसरा मैंने ऑब्जेक्ट ये सेम लिया वन किलोग्राम का, ये एक वन के जी का है, और यहाँ से मैंने इसको मान लो पांच मीटर की ऊंचाई पर ले गया मैं। तो आप ये बताओ कि जो मेरे पास में ऑब्जेक्ट यहाँ पर पहुंचेगी कि उनसे की वेलोसिटी ज्यादा रहेगी, अंडर ग्रेविटी गिर रही होती है, तो आप लोग इसका जानते हैं टू जी एच से फॉर्मूले से आप इसको वेलोसिटी को निकाल सकते हैं, फाइनल वेलोसिटी को। तो कॉमन सेंस भी है कि जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर आ रही होगी तो let us suppose कि इसकी जो वेलोसिटी आई, आ, मैं जनरल एक एग्जांपल यहाँ पर ले लेता हूँ कि ये फाइव मीटर पर सेकंड से यहाँ पर कोई गिर रही होगी। मैंने रैंडम डेटा ले लिया, हालाँकि आप इस फॉर्मूले में रखेंगे तो अपनी वैल्यूज को निकाल लेंगे। और यहाँ पर जब ये गिर रही है तो ये पता है कि भाई इससे तो ज्यादा वेलोसिटी क्योंकि हाइट ज्यादा है, तो टेन मीटर पर सेकंड से इसके ऊपर में आकर गिर रही होगी। तो आप देख रहे हैं कि मास मेरे पास में दोनों ऑब्जेक्ट्स का सेम था, लेकिन कहीं ना कहीं ये वाला जो वैल्यू आ रहा था जिसको आपने फाइव जाना और मास इसका मैंने वन, तो इसकी वैल्यू मेरे पास में आई फाइव और यहाँ पर आप लोग देखें तो इसका वैल्यू आया मेरे पास में 50, जो उसके मोमेंटम का था। तो मोमेंटम बेसिकली क्या डिफाइन करेगा कि भाई चोट कौन से ज्यादा लगेगी आपको, पाँच से ज्यादा लगेगी या फिर मेरे पास में पचास से ज्यादा लगेगी। तो ये जो ऑब्जेक्ट है जो आपके पास में पाँच से आ रहा है वो कम हर्ट करेगा, और जो ऑब्जेक्ट पचास से आ रहा है यानी कि पचास का मोमेंटम लेके आ रहा है तो वो आपको ज्यादा हर्ट करेगा। तो बेसिकली जो मोमेंटम होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट की एबिलिटी होती है किसी को हर्ट करने की। जैसे आप बात करें कि मान लो मेरे पास में एक साइकिल है, ये आप यहाँ पर साइकिल लेके जा रहे हैं और यहाँ पर खड़े हुए हैं एक कोई बंदा, और दूसरा एक ट्रक है जो कि दौड़ा जा रहा है, दौड़ा जा रहा है, और इसका मास है मान लो मेरे पास में हज़ार के जी, और साइकिल है उसका मास मान लिया आपने कितना माने 25 केजी मान लिया मैंने। मैंने आपसे जर्नल पूछा कि बताओ मेरे पास में कि ये ऑब्जेक्ट जो है, ये ये जो पर्सन है कौन सा ऑब्जेक्ट इनको हट करेगा। तो दिखने में तो ये लग रहा है कि यार ट्रक तो बहुत भारी होगा और ये इसको जाकर हट कर देगा। तो मास के ऊपर में आपने डिफाइन किया तो मास की वजह से आपने बता दिया कि इसको हट करेगा। लेकिन अगर मैं ये बोल दूं कि जो ट्रक है मेरे पास में वो zero point zero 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 one metre per second से मूव कर रहा है, और ये जो साइकिल है ये कहीं मेरे पास में मान लो कि टेन मीटर पर सेकेंड से मूव कर रही है, बहुत ज्यादा मान ली लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हम अभी आइडियल केस में चल रहे हैं, तो टेन मीटर पर सेकंड से जा रही है। तो अब मैं पूछूं कि कौन सा ज्यादा हट करेगा, तो सभी का आंसर आना चाहिए। इसका तो मोमेंटम मेरे पास में 250 आ गया और इसका मोमेंटम मेरे पास में कितना आ जाएगा, यहाँ पर जीरो लगा लेते हैं, तीन जीरो लगा कर कर देते हैं। तो यहाँ पर आपने कहा कि इसकी वैल्यू मेरे पास में वन आ जाएगी। तो दिखने में तो ये ट्रक बहुत भारी भरकम था, लेकिन मास से केवल आप डिफाइन नहीं कर पाए थे। आपको दो चीजों के ऊपर मैं यहाँ पर डिपेंडेंसी दिखानी थी कि कितना मास है और कितनी मेरे पास में वेलोसिटी है। हालांकि हम जो पूरा nlm पढ़ेंगे, हमारी जो यहाँ पर डिस्कशन रहेगा उसमें मास को हम क्या रखते हैं, हमेशा कांस्टेंट रखते हैं। जो ऑब्जेक्ट है मेरे पास में उसको कांस्टेंट लेकर हम बात करते हैं। तो बेसिकली इन दोनों चीजों से आपने ये डिफाइन कर दिया कि जब भी मोमेंटम का केस आगे आएगा, बहुत बार हम इसको रिपीट करेंगे मोमेंटम को, तो मोमेंटम का दिमाग में आते ही मतलब आपको ये चीज क्लिक हो जानी चाहिए कि मोमेंटम का मतलब कि कितनी एबिलिटी उसके पास में हर्ट करने की, कितनी चोट पहुंचाने की वो अपने पास में एबिलिटी रखता है किसी भी ऑब्जेक्ट को। और जब ये डिफाइन करेंगे तो आपके दिमाग में तुरंत एक चीज और आ जानी चाहिए, अच्छा अगर हर्ट करने की कैपेबिलिटी रखता है तो दो चीज उसके पास में होनी चाहिए, मास होगा और उसकी वेलोसिटी होगी। मास को हमें कांस्टेंट रखना है तो हमारा मेन फीचर जो रहेगा उसकी वेलोसिटी को लेकर रहेगा, यानी कि वेलोसिटी का चेंज लेकर आना रहेगा। तो यहीं से सेकंड लॉ की नींव गिरती है और यहां पर कहा जाता है कि भाई किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी का चेंज होता है, चेंज करना है हमें, अगर उसके मोमेंटम को चेंज करना है तो यहां से न्यूटन ने कहा कि भाई अगर मेरे को वेलोसिटी चेंज करनी है तो मुझे उसके ऊपर में कोई ना कोई क्या लगानी पड़ेगी, एक फोर्स लगानी पड़ेगी, यानी कि उसके ऊपर में पुश और पुल लगाना पड़ेगा। ठीक है भाई, पुश और पुल लगा दिया। अब पुश और पुल लगा दिया तो मास तो मेरे पास में ऑब्जेक्ट को क्या रखा हुआ आपने, कांस्टेंट रखा हुआ है।
ठीक, तो उसकी वेलोसिटी के अंदर में चेंज आया, तो वेलोसिटी के अंदर में चेंज आया तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि उसके मोमेंटम के अंदर में चेंज आया टाइम के साथ में, और यहाँ से आपने कहा कि ये फोर्स लगी है तो उसके मोमेंटम के अंदर में चेंज आया। इसको हम ये भी लिख सकते हैं एम वी माइनस में M U divided by D T, ऐसे भी डिफाइन करते हैं, या T two minus T one के नाम से भी डिफाइन करते हैं आप लोग। तो ये बेसिकली हुआ क्या कि पहले ऑब्जेक्ट का क्या मोमेंटम था, अब ऑब्जेक्ट का क्या मोमेंटम है, तो उसके मोमेंटम के अंदर में चेंज आया, यानी कि उसकी कैपेबिलिटी जो किसी चीज को हर्ट करने की थी वो चेंज हो गई है। मान लो पहले उसके पास में पांच की एबिलिटी थी, अब उसके पास में सौ की हो गई है। क्यों हुई है? क्योंकि उसकी वेलोसिटी बढ़ गई है भाई, मास तो उसका कांस्टेंट रहेगा ना, क्योंकि हमारा थ्रू आउट nlm हमें मास को कांस्टेंट रखना है। तो ये ऑब्जेक्ट जो है वो उसकी वेलोसिटी चेंज आई है, और वेलोसिटी चेंज आई है तो कहीं ना कहीं आपने उसके ऊपर में क्या किया था, पुश या पर पुल किया था। तो यहीं से हमारे पास में जो नींव गिरती है इसकी, वो ये कहा जाता है कि डीपी बाई डी को आप ये डिफाइन कर सकते हैं, आ, मास मेरे पास में कांस्टेंट है तो आप लिख सकते हैं डीवी बाई डी टी। और इस रिलेशन से आप बहुत पहले फेमिलियर हो चुके हैं, जिसको आप लोगों ने जाना है एक्सेलरेशन के नाम से। तो अगर कोई आपसे ये पूछे कि force is equal to mass into में एक्सेलरेशन, ये क्योंकि वेक्टर क्वांटिटीज हैं दोनों तो हमें इसको वेक्टर क्वांटिटी से ही डिफाइन करना पड़ेगा। तो कोई आपसे ये पूछे कि भाई ये बताओ कि जो मेरे पास में एक्चुअल लॉ था, जो सेकंड लॉ था, वो ये वाला लॉ है या फिर ये वाला है। भाई ये जो लॉ है ना मेरे पास में, ये एक यूनिवर्सल लॉ है, मतलब आप इसको डिफाइन कर सकते हैं जो मेरे पास में डीपी बाई डी है, क्योंकि इसके अंदर में दो चीजें आएंगी, मास भी होगा और वेलोसिटी भी होगा। और ये मैंने बताया कि रोटेशनल मोशन या सेंटर ऑफ मास वाला जब वहां पर वेरिएबल मास पढ़ेंगे तो यहाँ मास भी वेरी होगा और यहाँ पर v भी मेरे पास में वेरी होगा उस केस के अंदर में। तो इसके लिए न्यूटन लॉ जो है वो हमेशा आपको डिफाइन करना पड़ेगा, यूनिवर्सल बनाना पड़ेगा। तो ये डीपी बाई डी है, यहां से हमारी नींव डलती है। और जब हम nlm की बात करते हैं तो nlm के अंदर में हमें मास को कांस्टेंट रखना पड़ता है, और मास को कांस्टेंट रखेंगे तो ये मेरे पास में रिलेशन निकल कर आता है। तो ये जो रिलेशन है ये आपके nlm के लिए डिफाइन होता है, यानी कि जहां जहां पर हमारे पास में मास को आपको कांस्टेंट मानना पड़ेगा, आप इस रिलेशन का यूज करेंगे, इसका यूज नहीं करेंगे डीपी बाई डी टी। यानी कि इसके अंदर में तो हम ये भी मान सकते हैं कि जो मास है वो भी वेरी कर रहा है और जो उसका वेलोसिटी है वो भी वेरी कर रहा है। लेकिन nlm जो बोलता है वो तो ये कहता है कि हमें सिर्फ मास को कांस्टेंट रखना है भाई, ऑब्जेक्ट को मुझे सेम रखना है और उसकी वेलोसिटीज को डिफाइन करवाना है, वेलोसिटी को चेंज करवाना है। तो जिसके कारण में उसके ऊपर में एक नई चीज आ जाती है और वही चीज हमें किस नाम से जानी जाती है, एक्सेलरेशन के नाम से। और ये जो एक्सेलरेशन है ना, इसका पूरे चैप्टर के अंदर में खेल रहेगा। इसी एक्सेलरेशन की आ, निकालने के लिए हमें इधर उधर भागदौड़ करनी पड़ती है। तो ये जो एक्सेलरेशन है इसकी यूनिट जो होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। अच्छा जी, तो फोर्स जो आया आपके पास में मास इनटू एक्सेलरेशन आया, तो फोर्स की दो, अभी आपने न्यूटन डिफाइन किया इसकी यूनिट को, और क्या डिफाइन कर सकते हैं, केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो यहां से आपको इसकी यूनिट भी समझ में आती है कि ये मेरे पास में जो फोर्स होती है उसकी यूनिट न्यूटन भी है KG metre per second square भी है किसके अंदर में, एसआई सिस्टम के अंदर में। और सीजीएस के अंदर में जाएंगे तो ये क्या हो जाती है भाई, डाइन हो जाती है, और ये क्या हो जाती है, ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पर आपकी फोर्स की जो कहानी है वो खत्म होती है। अब एक बेसिक सा मैं एक क्वेश्चन करवा देता हूँ, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, हालांकि मुझे करवाते हुए शर्म आ रही है लेकिन फिर भी करवा देते हैं, कोई इशू नहीं। तो ये एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जिससे थोड़ी एक अप्रोच आपको समझ में आए कि कैसे क्वेश्चंस को सोल्व करना है। ये ब्लॉक है मान लो मेरे पास में टू केजी का, और यहां पर मैंने इसके ऊपर में फोर्स लगाया मान लो टेन न्यूटन, और मैंने पूछा कि फोर्स लग रहा है तो फोर्स लगने का मतलब है कि ऑब्जेक्ट के अंदर में एक्सेलरेशन आएगा। अब वो डिफाइन करेगा कि ऑब्जेक्ट को अगर मैंने यहाँ दीवार लगा रखी है तब तो भाई ये ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा, तो एक्सेलरेशन मेरा जीरो हो जाएगा। तो जब भी कोई न्यूमेरिकल आपको nlm का मिलता है तो हमेशा उसका पहली अप्रोच आपको उसका कंस्टेंट समझना पड़ेगा, यानी कि उसकी व्यवस्था समझनी पड़ेगी किस डायरेक्शन में चलने के लिए वो विवश है, यानी कि नेट फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है। तो कॉमन सेंस यहाँ पर कंस्टेंट के लिए हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपने इस फोर्स के, इस ब्लॉक के ऊपर में फोर्स लगाई है तो आपको ये भी समझ में आता है कि ऑब्जेक्ट जो है अगर यहाँ पर दीवार नहीं लगी हुई है तो ये इस डायरेक्शन में मूव करेगा, यानी हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर में मूव करेगा, हवा में तोड़ के जाएगा नहीं है। तो हमें इसका कंस्टेंट समझ में आता है कि ये कहाँ चलेगा, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस पर चलेगा। ये, ये जो अप्रोच मैं यहाँ पर बता रहा हूँ ना, यहाँ पर आपको नॉर्मल लग रहा होगा ये, क्योंकि बेसिक फॉर्मूला आप लोगों को समझ में आता है कि force is equal to mass into acceleration रख लो तो आपका न्यूमेरिकल निकल जाएगा। लेकिन मुझे आपको ये फॉर्मूला जो है ना इंप्लीमेंट तो करवाना ही है, साथ में कुछ और चीजें भी डिफाइन करवानी ताकि आप चीजों को रटो नहीं, ताकि आपके क्वेश्चन जो हो गलत ना हो। तो कंस्टेंट आपको समझ में आया कि भाई इसका कंस्टेंट है कि ये हॉरिजॉन्टल सरफेस पर चलेगा, ठीक है भाई। तो अगर हॉरिजॉन्टल सरफेस पर चलेगा तो एक्सेलरेशन कहीं ना कहीं इस ऑब्जेक्ट में इस डायरेक्शन में आएगा, ठीक, कंस्टेंट समझ में आ गया। अब आपको अपना फॉर्मूला अप्लाई कर देना है। फॉर्मूला क्या बोलता है कि फोर्स जो है मेरे पास में, अगर मैं मास को कांस्टेंट रखूं तो ऑब्जेक्ट के अंदर में केवल उसकी वेलोसिटी चेंज होगी। जब भी हम पुश या पुल करते हैं तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर में उसका वेलोसिटी चेंज होगा, और वेलोसिटी चेंज होता है तो उसके अंदर में क्या आ जाता है, एक्सेलरेशन आ जाता है, क्योंकि हमें ये पता है डीवी बाई डी होता है ये। तो यहां पर फोर्स मैंने लगाया टेन न्यूटन, मास मुझे पता है टू के जी है और ये भी एसआई के अंदर में है, तो यहां पर एक्सेलरेशन आ गया, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू है ten by two, this is equal to five metre per second square. तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये मूव कर रहा है five metre per second square से। अब आपको क्वेश्चन यही नहीं छोड़ देना है भाई, थोड़ा सा और एनालिसिस कर लो इसको। अब ये कहना क्या चाह रहा है, इस यूनिट से आपको समझ में क्या आया कि एक्सेलरेशन आपको दे दिया गया फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये आते हैं आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए, अच्छा इसकी वेलोसिटी पांच मीटर पर सेकंड जो है वो हर सेकंड में चेंज हो रही है। मान लो पहले ऑब्जेक्ट के पास में वेलोसिटी जीरो थी, अब उसकी वेलोसिटी एक सेकंड बाद में पांच मीटर पर सेकंड हो गई है, फिर अगले में टेन मीटर पर सेकंड हो गई है। ये हमने kinematics के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ा है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी अप्रोच आपको पता होनी चाहिए, बार बार ये चीजें क्लिक हो जाए तो कोई इसके अंदर में बुराई नहीं है।
ताकि आप फेमिलियर हो जाओ इन एक्सेलेरेशन वगैरह को लेकर, जो आप लोगों के माइंड के अंदर में एक फोबिया बना हुआ है ना, एक्सेलेरेशन, kinematics, NLm, कैसे हम इनको सोल्व करते हैं, कैसे constraint motion आएगा, क्या टेंशन होती है, क्या एफबीडी यानी कि फ्री बॉडी डायग्राम होते हैं, क्या इनके पीछे लॉजिक्स होते हैं। तो ये सारा लॉजिक ना यहीं से निकल कर जाता है। इस एक्सेलेरेशन को आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। इसकी जब भी आपके एक्सेलेरेशन के दिमाग कोई भी बोले तो दिमाग में आना चाहिए अच्छा इतनी वेलोसिटी हर सेकंड में उसकी चेंज हो रही होगी। ठीक है, चलो अब ये हमारा बेसिक डिस्कशन हो गया कि सेकंड लॉ हमने पढ़ लिया। अब थोड़ा सा डिस्कशन मैं फोर्सेस को लेकर बात कर लेता हूं। तो फोर्सेस को लेकर हम बात करें तो दो छोटे छोटे कंसेप्ट आप समझ लो। पहला कंसेप्ट नॉर्मल फोर्स होती क्या है ये नॉर्मल फोर्स, बहुत से लोगों को इसको लेकर मिसकंसेप्शन है, कैसे हमें इसकी अप्रोच रखनी है, क्या उसकी डायरेक्शन होती है, वही समझ में नहीं आती है। तो कोई इशू नहीं, आज यहाँ पर आपको अच्छे से समझा भी देते हैं। तो ये मेरे पास में मान लो कोई सरफेस है, ये अर्थ पर सरफ अर्थ सर, अर्थ के ऊपर में मैंने एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और यहाँ पर हमने उसका मास लिया है m। ठीक है भाई, अब सभी को पता है कि भाई अर्थ जो है ना, अर्थ अपनी तरफ में हर ऑब्जेक्ट को खींचती है। क्यों? क्योंकि वो एक फोर्स लगाती है जिसको आप लोग जानते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक भाई, तो जब भी कोई भी NLm के अंदर में आपको ऑब्जेक्ट दिखता है तो पहली जो फोर्स उसके अंदर में आपको लगानी है वो ये लगानी है ग्रेविटेशनल फोर्स, और ये हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर लगेगी। इस चीज की गांठ बांध लो, अच्छे से समझ लो, बहुत काम आने वाली चीज है ये। यानी कि हमेशा कहां लगेगी ये, towards the centre of the earth लगेगी, और इस फोर्स की जो वैल्यू रहती है वो F is equal to M G रहती है। अब ये टुवर्ड्स द अर्थ लगने का मतलब क्या है, हॉरिजॉन्टल सरफेस पर तो समझ में आता है कि भाई अर्थ मेरे पास में यहाँ कहीं है और इसका सेंटर कहीं यहाँ पर होगा और ये ऑब्जेक्ट जो है मेरे पास में इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा होगा। अच्छा, अगर मैं इसको थोड़ा सा इंक्लाइंड कर दूं तो भाई चलो इंक्लाइंड कर देते हैं। यहां पर मैंने इस ऑब्जेक्ट को रख दिया, अब आपको इसका कंसेप्ट समझ में आ जाएगा इजीली। तो ये मेरे पास में ऑब्जेक्ट है यहां पर जिसका मास है m। अब अगर आप लोगों ने चीजें रट रखी होगी तो बहुत से लोग इसका mg इस डायरेक्शन में बना देते होंगे, बनाते होंगे, सभी को है इसके अंदर में मास्टर्स हैं सब लोग कि भाई नीचे की साइड में हमें तो ये पता है कि उसके ऊपर में परपेंडिकुलर लगा देना है। भाई ग्रेविटेशनल फोर्स का मेन मतलब समझो कि ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा कहां लगती है, towards the centre of earth. तो पहली जो फोर्स आपको डिस्कशन में लानी है, कोई भी ऑब्जेक्ट आपको दिखती है NLm के अंदर में, तो NLm या आगे के चैप्टर्स के अंदर में भी, तो अर्थ कहां, यहां पर है या कहां पर है भाई, ये सरफेस के ऊपर में रखा हुआ है, अर्थ के सरफेस पे आपने ब्लॉक रखा हुआ है, तो अर्थ का सेंटर इस डायरेक्शन में है या फिर इस डायरेक्शन में, सभी को पता है इस डायरेक्शन में। तो यहां से सेंटर से जो इसके पहली जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी तो हमेशा वो इस डायरेक्शन में लगेगी। बेशक आपको दिख रहा होगा कि ये जो सरफेस बना हुआ, जो इंक्लाइंड सरफेस है, इस पर परपेंडिकुलर नहीं आई है, भाई परपेंडिकुलर मुझे क्या जरूरत है, मुझे तो अपने अर्थ की तरफ में लगानी है ना। तो अर्थ पे लगाओगे तो ये जो जाएगा इसका सेंटर ऑफ अर्थ की तरफ में इसकी डायरेक्शन होती है इस ग्रेविटेशनल फोर्स की। तो पहला जब भी आप कोई काम करें तो ग्रेविटेशनल फोर्स को रिप्रेजेंट करना सीख लो। तो ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा कहाँ लगेगी, टुवर्ड्स द सेंटर लगेंगी। यहीं पर आप लोग की गलती होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो अगर हॉरिजॉन्टल सरफेस रखा है तो समझ में आया कि हम सीधा इसको डाउनवर्ड डायरेक्शन में दिखा देंगे, लेकिन इंक्लाइंड सरफेस पर दिखाएंगे तो इसकी वैल्यू मेरे पास में mg जो है वो आपका टुवर्ड्स द सेंटर होगा, और वो यहां पर इस डायरेक्शन में ऐसे नहीं होगा। ये हमें इस सरफेस का परपेंडिकुलर नहीं देखना होता, हमें देखना होता कि सेंटर ऑफ द अर्थ किस डायरेक्शन में, तो अर्थ के सेंटर की तरफ में लग गई। चलो जी, यहां पर कहानी समझ में आ गई। अब देखो जो बात कर रहा था मैं नॉर्मल फोर्स को लेकर, तो नॉर्मल फोर्स बेसिकली तब एग्जिस्टेंस में आता है जब दो सरफेस जो ना, दो सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं। दो सरफेस एक दूसरे के, ये मैं हिंदी में जानबूझकर लिख रहा हूं क्योंकि आपको जो बार बार क्लिक होनी है ना चीजें, इसलिए ये लैंग्वेज मुझे यूज करनी पड़ेगी। दो सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं, ठीक है भाई, कांटेक्ट में आ गए। अब ये कांटेक्ट में जो आए हैं तो फोर्स तो लगेगा और उस फोर्स को आप नाम देंगे नॉर्मल। लेकिन ये कांटेक्ट जो होगा, ये जो कांटेक्ट फोर्स आएगा, यानी कि आपको इसकी दो चीजें पता होनी चाहिए। भाई फोर्स बनी है तो मुझे तो ये पता है कि फोर्स को आपको डिफाइन करना है, तो भाई तीन चीजें अगर बहुत अच्छे से समझनी है तो उसका एक मैग्नीट्यूड पता होना चाहिए, दूसरे उसकी डायरेक्शन पता होनी चाहिए, तीसरी उसकी पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन पता होनी चाहिए। लेकिन पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन हमें nlm के अंदर में हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ती, हमें दो चीजों से मतलब है, ठीक है भाई। अब आपने ये तो डिफाइन कर दिया साहब कि मैग्नीट्यूड है और उसके पास में डायरेक्शन है। अब ये भी समझ में आ गया कि दो सरफेस जब कॉन्टेक्ट में आएंगे तो वहां पर कौन सी फोर्स लगेगी, नॉर्मल फोर्स लगेगी। जो आप लोग नॉर्मल फोर्स की एक मिसकंसेप्शन बना बैठे हैं कि अच्छा दो दो सरफेस तो हमेशा ऐसे ही आ सकते हैं, भाई दो सरफेस कुछ इस तरह से भी कॉन्टेक्ट में आ सकते हैं। ये पहला मेरे पास में केस हो गया कि ऑब्जेक्ट नीचे की साइड में, आ, ये इसको मैं अभी रिमूव कर देता हूं। ये केस ये भी हो सकता है आप लोग के लिए कि ये सरफेस जो है एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं, ठीक है। साथ ही आप लोग को ये भी समझ में आता होगा कि मान लो मैं दो ब्लॉक है यहां पर मैंने रख दिए हैं, तो दो ब्लॉक यहां पर इस एरिया को आप कंसिडर करो जो यहां पर मैं दिखा रहा हूं, ये दोनों भी तो कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं। तो जरूरी नहीं है कि अर्थ के ऊपर में ही डायरेक्शन में हमें उसका नॉर्मल लगाना पड़े। दो सरफेसेस का कॉन्टेक्ट देखना, जहां पे भी आपको कॉन्टेक्ट दिखेगा वहां पर एक फोर्स जो है वो एग्जिस्टेंस में आ जाएगी और उस फोर्स का नाम रहेगा नॉर्मल फोर्स। तो दूसरी चीज में मुझे समझ में आ गई कि कॉन्टेक्ट मुझे इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो जो ये फोर्स लगेगी वो हमेशा कहां पर लगती है, वो लगेगी perpendicular to the perpendicular to the contact surface. अच्छा जी, perpendicular to the contact surface भी आपने लगा दी है, यानी कि ये मेरे पास में इन दोनों सरफेस का, अगर ये ए सरफेस है, ये मेरे पास में बी बॉडी है, तो ये फोर्स जो है वो इस डायरेक्शन में लगा रही है, यानी कि बी ऑब्जेक्ट नीचे की साइड में लगा रही है, और इस सरफेस के जो इनका कॉन्टैक्ट ऑफ मेरे पास में सरफेस है, कॉन्टैक्ट सरफेस है, उस पर कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, ये 90 डिग्री का बनाएगी, यानी कि वो उसके ऊपर में परपेंडिकुलर बढ़ रही होगी। अच्छा, अब दूसरा यहाँ पर ऑब्जेक्ट मेरे पास में ए ब्लॉक है, ये बी ब्लॉक है, ये भी तो आपस में कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं, तो ये भी फोर्स लगाएंगे, और ये फोर्स जो सरफेस है उसके परपेंडिकुलर लगाएगा, यानी कि बी ए ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में लगाएगा और बी ऑब्जेक्ट इसकी डायरेक्शन में लगाएगा, ये भी 90 डिग्री पर बनाएगा। ठीक है भाई, तो दो चीजें आपको इसकी समझ में आई कि पहला जो नॉर्मल फोर्स है हमेशा लगती है दो ऑब्जेक्ट के कॉन्टैक्ट सरफेस के बीच में, यानी कि जब भी आपको कॉन्टैक्ट सरफेस देखे हमेशा नॉर्मल फोर्स का एग्जिस्टेंस लेके आना है। ठीक, दूसरा आपको ये समझ में आया, <coughs> दूसरा चीज आपको ये समझ में आया कि कॉन्टैक्ट सरफेस के बाद में जो लग रही है ये लगेंगी perpendicular to the perpendicular to contact surface, यानी इसकी डायरेक्शन आपको समझ में आ गई। अच्छा, अब ये किस डायरेक्शन में, मतलब ये तो डायरेक्शन आपको समझ में आई, लेकिन हमें क्या अप्रोच रखनी है कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में लगा रहा होगा। तो ये हमेशा कोशिश करती है, जो कॉन्टैक्ट फोर्स है या फिर जो नॉर्मल फोर्स है, ये हमेशा कोशिश करेगी टू कंप्रेस द ऑब्जेक्ट, यानी कि इसकी डायरेक्शन आपको ऐसे डिफाइन करनी है कि ये कंप्रेस करे ऑब्जेक्ट को। परपेंडिकुलर तो लगेगी, परपेंडिकुलर तो बहुत सारे केसेस हो सकते हैं, ठीक है ना, आपने परपेंडिकुलर उसके ऊपर में लगा दिया कॉन्टैक्ट सरफेस का हमारे पास में, लेकिन वो करें क्या आखिर में, उनका मतलब ये होना चाहिए कि वो एक दूसरे को क्या करे, कंप्रेस करे। जैसे समझो कि ये मान लो मेरे पास में ऑब्जेक्ट है बी, मेरे पास में ये ऑब्जेक्ट मैंने यहां पर रख दिया है, तो बी और नीचे हमने ए मान लिया जिसको हमने अर्थ के नाम से दे दिया है। अभी वो जो ग्रेविटेशनल फोर्स वाला मैंने मेथड समझाया ना आपको, वो वो भी सिखाऊंगा, लेकिन अभी मैं इन्हीं दोनों की कहानी समझ रहा हूं। तो यहां पर आपने समझा कि ये दोनों सरफेसेस के बीच में कॉन्टेक्ट हो रहा है। अगर कॉन्टेक्ट हो रहा है तो इनके बीच में कौन सी लगेगी फोर्स, नॉर्मल फोर्स लगेगी। इतनी कहानी समझ में आई। अब नॉर्मल फोर्स लगेगी तो वो किस डायरेक्शन में लगेगी, वो परपेंडिकुलर लगेगी। अब परपेंडिकुलर ऊपर लगेगी या नीचे लगेगी, ये कहानी भी तो समझनी पड़ेगी ना कि ऊपर लग रही है या फिर मेरे पास में नीचे लगेगी। तो आपको ये देखना है कि अगर मैं बी ऑब्जेक्ट को कंसीडर कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, अगर मैं बी ऑब्जेक्ट को कंसीडर कर रहा हूं तो ये कॉन्टेक्ट में किसके है, ए ऑब्जेक्ट के कॉन्टेक्ट में। तो ये कोशिश करेगी ए ऑब्जेक्ट को कंप्रेस करने की, तो इसका फोर्स नीचे की डायरेक्शन में लगेगा, यानी कि इस ऑब्जेक्ट के ऊपर में, ए के ऊपर में नीचे की साइड में दबाने की कोशिश करेगी। तो आप कहेंगे कि ये एक नॉर्मल फोर्स है जो कि बी लगा रहा है किसके ऊपर में, ए के ऊपर में। लेकिन उसी तरह से ये सरफेस जो ए है ये भी कांटेक्ट में आ रहा है इस ऑब्जेक्ट के, तो ये कहेगा भाई तुमने मेरे ऊपर में फोर्स लगा दी, मैं भी तो फोर्स लगाऊंगा आपके ऊपर में। बोले ठीक है भाई हम दोनों कांटेक्ट में हैं तो लगा दो फोर्स। तो बोला कि भाई मैं आपके ऊपर में फोर्स लगाऊंगा और वो फोर्स लगाऊंगा मैं परपेंडिकुलर। अब परपेंडिकुलर भी लगा दो, लेकिन भाई आपका मेन मोटिव रहेगा क्या? उसका मेन मोटिव है आपको कंप्रेस करवाना। तो ये इसको ऑब्जेक्ट को कंप्रेस कब करवा सकता है? जब इसको ये मान लो मैं इसका ऊपर वाला हिस्सा जो बी ऑब्जेक्ट है इसका ऊपर वाला हिस्सा बिल्कुल फिक्स मान लेता हूं, तो इसको नीचे से ये धकेलने की कोशिश करेगा, यानी फोर्स लगाने की कोशिश करेगा। तो ये जो नीचे से ऊपर की डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा इसी को आप क्या जानेंगे? नॉर्मल फोर्स के नाम से। और कौन लगा रहा है ये? ये ए ऑब्जेक्ट लगा रहा है किसके ऊपर में? बी ऑब्जेक्ट के ऊपर में। और आप जनरली इसको जो रिप्रेजेंट करते हैं इस पूरे सिनेरियो को वो इस तरह से रिप्रेजेंट करते होंगे, एक फोर्स ये और दूसरी फोर्स ये। और नीचे की साइड में क्योंकि ये एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है तो नीचे की साइड में जो इसका मास होगा वही फोर्स लगा रहा होगा, यानी कि mg, और इसी की अपोजिट में जो रिएक्शन जाती है जिसको आप नॉर्मल फोर्स के नाम से जानते हैं। लेकिन मेन मोटिव क्या था इसमें समझो कि ये ब्लॉक जो था मेरे पास में बी ब्लॉक था और ये नीचे हमने अर्थ को एक भी एक सरफेस माना हुआ है, एक ब्लॉक माना हुआ है, तो ये दोनों के बीच में सरफेस में कॉन्टेक्ट आया। तो बी ने ए को कंप्रेस करने की कोशिश करी, लेकिन कितनी फोर्स है उसके वेट के इतने, यानी कि force is equal to weight, weight equal to mass into में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो इसने कंप्रेस कर दिया। बदले में ए ने कहा कि भाई मैं भी आपको कंप्रेस करूंगा, तो बोले ठीक है भाई आप भी कंप्रेस कर। तो बी ने ए ने बी को कंप्रेस कर दिया, जिसको आप जो जनरली जो है वो नॉर्मल के नाम से जानते हैं। और ये पूरा जो हमारे पास में पेयर बना है इसी को आप जानते हैं एक्शन रिएक्शन पेयर। फोर्सेस का जो एक्शन रिएक्शन पेयर बनता है वो यहीं से बनकर आता है। तो आपको नॉर्मल फोर्स का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कैसे हमारे पास में ये फोर्सेस लगती हैं और क्या इनके पीछे कंसेप्ट छुपा होता है। तो ये कंसेप्ट आपको कॉन्टैक्ट फोर्स का हमेशा समझ में आना कि दो सरफेस कहीं पर भी आपको कॉन्टैक्ट में दिख रहे हैं, हमेशा वहां पर नॉर्मल फोर्स लगेगा। ठीक है भाई, और थोड़ा सा इसको डेप्थ में लेके चलता हूं मैं। मान लो अब किसी के दिमाग के अंदर में ये आया कि भाई ये बताओ मेरे को कि मैंने तो इसको एक इंक्लाइंड प्लेन पर रख दिया, रख दो भाई इंक्लाइंड प्लेन पर रख दो। अब कैसे करोगे साहब इसमें? तो हमने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रख दिया, ये मेरे पास में ऑब्जेक्ट है जिसका मास है मेरे पास में मान लो m है। तो मुझे तो अभी सिर्फ नॉर्मल रिएक्शंस की बात करनी है। पहली फोर्स जो कि नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होगी वो तो हमेशा लगेगी उसकी। पहला काम तो आपको नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स देखने हैं, यानी कि जो कॉन्टैक्ट में नहीं है लेकिन फिर भी लग रहा है। और ये हमेशा एक ही फोर्स आप लोगों को अभी जरूरत पड़ेगी, जब ट्वेल्थ के पढ़ोगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स उस टाइम पे अलग हम उसको डिफाइन करेंगे। ये हमेशा लगती है ग्रेविटेशन फोर्स, ठीक है, ये ग्रेविटेशन फोर्स है। तो ये इसका ऑब्जेक्ट का सेंटर है। तो मैं इसका जो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है वो कहां पर डिफाइन करूं, ये कर देता हूं मैं। ये मेरे पास में नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स यानी कि उसका mg मैंने डिफाइन कर दिया, कर दिया मैंने mg define. भाई आप लोगों ने यही तो सीखा है ना कि हमेशा उसका परपेंडिकुलर डाल दो।
नहीं। अब ये देखो कि ये ब्लॉक था वो सरफेस पर रखा हुआ है, ऐसे सरफेस पर रखा हुआ है, तो अर्थ ये नीचे है ना और अर्थ का सेंटर यहाँ पर है, तो ये क्यों डिफाइन कर रहे हो भाई आप लोग, यहाँ पे नहीं डिफाइन करना है भाई, ये मेरे पास में अलग चीज डिफाइन होगी। तो हमेशा जो पहली नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स लगती है वो कहां पर लगानी है आपको, towards the centre of the earth, यानी कि जो ऑब्जेक्ट का मास यानी कि mg इस डायरेक्शन में लगेगा। पिछले केस के अंदर में mg मेरा ऐसे क्यों लगा भाई, इसी डायरेक्शन में जहां पर मेरी नॉर्मल रिएक्शन आ रही थी, क्योंकि जो अर्थ थी वो मेरे पास में नीचे की साइड में थी तो उसका सेंटर भी उसी डायरेक्शन में था और ऑब्जेक्ट भी उसके ऊपर में हॉरिजॉन्टली रखा था, तो हमने डायरेक्टली उसको नीचे की साइड में इसका mg define कर दिया, ठीक है। अब इस केस में हम नहीं कर पाए क्योंकि इंक्लाइंड है, थोड़ा सा एंगल बना हुआ है, यानी कि थीटा एंगल पर रखा हुआ है ये, ठीक है। तो अब मुझे दूसरा जो डिफाइन करना होता है इसके अंदर में, उनको आपको कॉन्टैक्ट फोर्सेस को डिफाइन करना होता है। तो कॉन्टैक्ट फोर्स आपने डिफाइन करी, कॉन्टैक्ट फोर्स का समझ में आया कि ये ब्लॉक अगर ए है, ये ब्लॉक बी है, तो ए ब्लॉक इसको दबाने की कोशिश करेगा, लेकिन किस डायरेक्शन में, उसको परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलरली यानी कंप्रेस किया, तो ये नॉर्मल लगा, किसने लगाया, ए ने, किसके ऊपर में, बी के ऊपर में, ठीक है। तो बी ने कहा भाई मैं भी आपके ऊपर में फोर्स लगाऊंगा, ए ने कहा ठीक है मोस्ट welcome भाई आ जाओ लगा दो फोर्स। तो बी ने कहा मैं आपके ऊपर फोर्स लगाऊंगा लेकिन कॉन्टैक्ट सरफेस जो हमारा है उसके परपेंडिकुलर लगाऊंगा, तो इसने कहा ठीक है भाई आप यहाँ लगा दो, लेकिन जनरली हम इसको दिखाने के लिए क्या कर देते हैं, यहां से इसके सरफेस से बाहर निकाल देते हैं, तो ये इसकी क्या आ गई है, नॉर्मल फोर्स आ गई है, यानी कि ये किसने लगाई है, बी ने लगाई है, किसके ऊपर में, ए के ऊपर में लगाई है। तो चाहे मेरे पास में इंक्लाइंड सरफेस हो चाहे हॉरिजॉन्टल सरफेस पर ऑब्जेक्ट को रखा हो, आप इजीली इसकी कैलकुलेशंस कर सकते हैं, ठीक है। अगर फिर भी नहीं समझ में आता है तो थोड़ी सी और चीज एक डिफाइन कर देता हूं मैं। तीसरा जो केस आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तीसरा केस इसमें नॉर्मल फोर्सेस को लेकर, कॉन्टैक्ट फोर्सेस को लेकर, मान लो यहां पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है मेरे पास में ये, और ये एक ऑब्जेक्ट यहां पर रखा हुआ है, दूसरा ऑब्जेक्ट इसके साथ में टच करके रखा हुआ है। मैं केवल अभी दो ऑब्जेक्ट्स की बात कर रहा हूं, नीचे वाले सरफेसेस को तो हम समझ गए हैं कि ये नीचे लगाएगा, ये ऊपर लगाएगा, ये नीचे लगाएगा, ये ऊपर लगाएगा, ये समझ में आती है। अगर मैं खाली इन दो डब्बों को यहाँ पर ले लेता हूँ, मैं नीचे वाली लाइन ही मिटा देता हूँ ना, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस ही मिटा देता हूँ मैं अभी, ताकि और क्लैरिटी आ जाए, ठीक है भाई, ये मिट गया हमारा, <clears throat> ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट जो है कहीं ना कहीं आपको कॉन्टेक्ट में दिख रहे हैं, इस साइड का सरफेस तो कोई कांटेक्ट में नहीं है, इस साइड का सरफेस भी कोई कांटेक्ट में नीचे था, हॉरिजॉन्टल था, उसको मैंने अभी रिमूव कर दिया है सिर्फ कंसेप्ट को समझाने के लिए। अर्थ पे रखोगे तभी तो चलेंगे ना चीजें भाई, तो यहाँ पर मैंने अर्थ पे या फिर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर में रखोगे तब चलेंगी। तो ये मेरे पास में जो सरफेस आया, यहाँ पर कॉन्टेक्ट सरफेस आया, ये ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक बी है। तो इसको जनरली आप लोग देखेंगे कि जो इनके ऊपर में नॉर्मल फोर्स लगेगी तो हम इसको कुछ ऐसे रिप्रेजेंट कर देते हैं कि ए इसके ऊपर में बी के ऊपर में लगा रहा है तो हम इसके डायरेक्शन यहाँ पर डिफाइन कर देते हैं, और बी ए पर लगा रहा है तो हालांकि लग यहाँ पर रही है फोर्सेस, लेकिन यहाँ बीच में ना दिखाने के बजाय मैं इनको बाहर के सरफेसेस पर डिफाइन कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं दिखा सकता हूँ। तो यहाँ पर कहा कि एन जो लग रहा है वो बी पर लग रहा है किसकी वजह से, ए के ऊपर में, और यहाँ पर ए पर लग रहा है किसकी वजह से, बी की वजह से। तो ये हमारे पास में नॉर्मल फोर्सेस इसका डिफाइन कर सकते हैं, या फिर कॉन्टैक्ट फोर्स जो है मेरे पास में डिफाइन कर सकते हो, और वो हमेशा किसके बीच में लगते हैं, दो सरफेसेस जहां पर कॉन्टैक्ट में आएंगे वहीं पर हमारा कौन सा एग्जिस्टेंस में आ जाएगा, नॉर्मल फोर्स, ठीक है भाई। ये जब टेंशन वगैरह पढ़ेंगे, और जब मोमेंट्स पड़ेंगे इसके अंदर में ऑब्जेक्ट जब मूव करेगी तो वहां पर आपके इनका यूटिलाइजेशन होना शुरू होगा, ठीक है। तो पहली जो फोर्स इसके अंदर में हमने बात करी थी फोर्सेस को लेकर, जब हमने इसका डिफाइन किया था, कहाँ गया भाई, ये रहा। तो नॉर्मल फोर्स आप लोगों ने समझ ली। अब बात करता हूं मैं टेंशन को लेकर। टेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन आप लोग के टेंशन को लेकर आते हैं, क्योंकि टेंशन जो है वो अपने आप में टेंशन भी कर देती है ना, इसलिए थोड़े से घबरा जाते हो आप लोग। तो कोई इशू नहीं, इसकी डायरेक्शन कैसे डिफाइन होती है, क्या इसका मेन मोटिव होता है। तो टेंशन जो आएगी वो हमेशा आती है एक स्ट्रिंग के अंदर में, यानी कोई धागा लिया आपने, कोई तार लिया, कोई भी वायर लिया, उसके अंदर में आएगी। लेकिन आपको जो इसकी मेन प्रॉपर्टीज ध्यान रखनी है कि कोई भी स्ट्रिंग आप ले रहे हो, अगर nlm की बात कर रहा हूं, हालांकि स्ट्रेचेबल भी होगी, मास अभी अभी तो हम मासलेस मानेंगे, बाद में इसको हम जो हमारे पास में मास भी इसका कंसीडर करेंगे। अभी के लिए आप समझो कि टेंशन जो है वो हमेशा किसके अंदर में आएगी, एक स्ट्रिंग के अंदर में आएगी। जहां पर भी आपको एक धागा दिखा, स्ट्रिंग दिखा, तो एक फोर्स मान लो कि वहां पे जनरेट हो गई है और वो फोर्स रहती है टेंशन, ठीक है। अभी जो स्ट्रिंग की हमारी कुछ प्रॉपर्टीज हमें ध्यान रखनी है कि ये हमें इनएक्सटेंसिबल लेनी है। इनएक्सटेंसिबल यानी कि वो खींचना खींचने वाली नहीं होनी कि आप खींचो तो वो खींचे ना, जो उसकी लेंथ है यानी कि वन मीटर है तो वन मीटर ही उसकी क्या रहे, कांस्टेंट बनी रहे। दूसरा जो यहां पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये स्ट्रिंग हमारे पास में मासलेस होनी चाहिए, यानी कि कोई भी इसका वेट अभी कोई भी मास आपको इसका नहीं लेना है, जीरो पर इसको साथ में काम करना है, ठीक है। अब जो एक जनरल एग्जांपल लेकर चलूं मैं कि कैसे जनरेट होगी ये फोर्स, तो यहां पर आपने कहा ये ब्लॉक बी है, एक स्ट्रिंग से मैंने बांध दिया है, यहाँ पर मेरे पास में ए ब्लॉक है, इसके ऊपर मैं एक फोर्स लगाई है, मैं इसको खींच रहा हूँ, किसी भी किसी भी चीज से खींच सकता हूँ। मान लो यहाँ पर एक हुक लगा दिया, उसको पकड़ के मैं खींच रहा हूँ, अपने हाथ से खींच रहा हूँ। लेकिन मेन जो कंसर्न मेरे पास में समझने का है कि ये जो लगाई है मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिंग लगाई है दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में। अब स्ट्रिंग लगाई है तो कहीं ना कहीं ये ऑब्जेक्ट्स ए जो है इसके ऊपर में बी के ऊपर में एक फोर्स लगाकर यहाँ पर खींच रहा होगा, और कंस्टेंट को मोशन जो हमारे पास में मोशन ऑफ स्ट्रिंग कंस्टेंट है वो ये कहता है कि जो वेलोसिटी यहाँ पर होगी वही वेलोसिटी यहाँ पर भी होगी, वही वेलोसिटी यहाँ पर भी होगी और वही वेलोसिटी बी ब्लॉक की भी होगी, ठीक है भाई। तो ये इनएक्सटेंसिबल है तो इसकी लेंथ तो चेंज होने वाली नहीं है। तो ये जो ए है वो इस स्ट्रिंग के ऊपर में एक फोर्स लगाएगा और वो फोर्स इस डायरेक्शन में लगाएगा। उसी तरह से बी जो है वो इस स्ट्रिंग के ऊपर में एक फोर्स लगाएगा और ये इसकी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में आ जाएगी। और ये जो फोर्स लगी है इसको हम जानते हैं टी से, यानी कि इसका जो टेंशन का जो एक स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन हम टी से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो टी यहां पर क्या आ गई आपकी, एक टेंशन फोर्स आ गई है। अब ये टेंशन फोर्स का काम क्या होगा, इस टेंशन का फोर्स का पहली चीज तो ये रहेगी कि ये हमेशा कहां लगती है, ये along the along the string लगती है ऑलवेज, यानी कि जो स्ट्रिंग लगी है ना उसी में, उसी की डायरेक्शन के अंदर में हमेशा लगती है, उसी के अलोंग लगेगी, यानी उसकी लेंथ वाइज ही लगेगी। ऐसा नहीं कि आप यहां पर लगा दो टेंशन, ये टेंशन लग गई, नहीं, या फिर नीचे से टेंशन लगा दो, नहीं, जो स्ट्रिंग है ना हमेशा उसके अंदर में लगेगी।
अब देखो ये ए ब्लॉक इसको इस साइड में खींचना चाह रहा है, बी ब्लॉक इसको पीछे की साइड में खींचना चाह रहा है। तो ये जो स्ट्रिंग है ना, ये स्ट्रिंग कहती है कि भाई मैं अपने आप को एक्सटेंड तो कर नहीं सकती क्योंकि यहाँ पर इनएक्सटेंसिबल है वो, तो ये क्या करेगी, एक अपोजिट फोर्स यहाँ पर डेवलप कर देगी और हमेशा जो उसकी लेंथ को एक्सपेंड करने वाली चीज होगी ना उसको कंप्रेस करने की कोशिश करती है, यानी कि जो लेंथ का उसका चेंज डालने की कोशिश करेगा तो ये हमेशा उसको रिड्यूस करने की कोशिश करेगा। जैसे ए ब्लॉक की बात करूं तो ए ब्लॉक स्ट्रिंग को अपनी साइड में खींचना चाह रहा है, यानी कि इसकी लेंथ को खींचना चाह रहा है, तो ये क्या करेगी स्ट्रिंग एक अपोजिट में अपनी फोर्स जनरेट कर देगी जिसको आप जानेंगे टेंशन के नाम से। तो ये हमेशा क्या करेगी, रिड्यूस द लेंथ। हालांकि रिड्यूस होगी नहीं क्योंकि उसकी अपनी प्रॉपर्टी जो है वो मेंटेन रखनी है जो कि इनएक्सटेंसिबल होगी, लेकिन ये फोर्स वहां पर एग्जिस्टेंस में आ जाती है कि वो हमेशा कोशिश करे कि उसकी लेंथ जो है वो रिड्यूस हो जाए। जैसे एक एग्जांपल और लेता हूं कि मान लो मेरे पास में एक स्ट्रिंग लिया मैंने, यहां पर एक स्ट्रिंग लटका दिया है, तो स्ट्रिंग के ऊपर में एक ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पर मास एम मान लेते हैं, ये एम मास है, ये इसके ऊपर में हमने हैंग कर दिया। अच्छा, अब ये जो मास है ये इस ऑब्जेक्ट को कहाँ खींचना चाहेगा, ये ऑब्जेक्ट इस, इस स्ट्रिंग को, क्योंकि स्ट्रिंग आ गई है तो स्ट्रिंग आ गई है तो भाई इसका कंस्ट्रेंट भी हमें फॉलो करना है, यानी इसकी जो व्यवस्था है कि भाई इसको एक तो इनएक्सटेंसिबल रहना है, दूसरा मासलेस तो हमने इसकी कंडीशन मान रखी है, इनएक्सटेंसिबल है यानी कि खिंचाव तो इसके अंदर में आने जो है इसका जो लेंथ है वो मेंटेन रखना है अपने को। तो ये जो ब्लॉक है ये इसको नीचे की डायरेक्शन में खींचना चाहेगा स्ट्रिंग को, लेकिन ये जो स्ट्रिंग है ये अपने आप में एक फोर्स जनरेट कर लेगी और वो इसकी बढ़ने का अपोज करेगी, यानी कि यहाँ पर एक फोर्स आ जाएगी जिसको आप टेंशन के नाम से जानेंगे। ठीक उसी तरह से ये पॉइंट है, ये फिक्स पॉइंट है मेरे पास में, ये इसको चाहता है कि इस डायरेक्शन में खींचे, क्योंकि ये जो ब्लॉक है मेरे पास में ऊपर जो दीवार लगी है जहां पर भी हमने रखा है, अगर कॉमन देखें तो ये भी तो भाई अपनी साइड में खींच रही होगी ना, तभी तो यहाँ पर मेंटेन है ये, नहीं तो ये अगर ऊपर की तरफ में नहीं खींच रहा होता तो ये टूट के नीचे गिर जाती। तो ये खींच रहा है तो ये भाई इसका पीछे की साइड में खींच रहा है, तो ये जो स्ट्रिंग है ये कहेगी भाई मैं अपनी लेंथ को पीछे की साइड में एक्सटेंड नहीं कर सकते, तो नहीं कर सकते तो भाई अपने आप एक टेंशन जनरेट कर लो कि जितनी फोर्स ऊपर लग रही है उतनी नीचे लगा दो, तो ये पॉइंट भी यहाँ पर मेंटेन रहेगा और ये धागा भी यहाँ पर नहीं टूटेगा। तो ये एमजी मास से हमने इसको नीचे देखा कि नीचे की साइड में खींच रही है, तो इसको बैलेंस करने के लिए एक टेंशन इसमें जनरेट होगी। तो ये भी चीज समझ में आई कि हमेशा जो हमारे पास में टेंशन फोर्स आएगा या फिर टेंशन आएगा वो अपने आप में एक फोर्स ही होता है, वो अलोंग द स्ट्रिंग रहेगा, अलोंग द स्ट्रिंग रहेगा। और दूसरा जो यहां पर आप लोगों को समझ में आती है कि वो हमेशा रिड्यूस करेगा जो उसकी लेंथ के अंदर में कोई चेंज आना चाहेगा। तो, तो यहाँ पर इसका लेंथ में चेंज नीचे की साइड में आना चाह रहा है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट ये जो जनरेट करेगी ये फोर्स, यहाँ पर टेंशन जनरेट हो जाएगी। तो आगे से जब भी आपको दिखे चीजें, जैसे मान लो मैंने ये ब्लॉक बना दिया, तो ये ये तो सिर्फ समझाने की चीजें हैं, जब भी आपको दिखे तो आपको सीधा लिखना है कि अच्छा ये ब्लॉक है इस पॉइंट पे है, जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है यहाँ पर टी इधर लगेगी, ये पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन यानी कि स्ट्रिंग जहां पर कनेक्ट है, जहां भी कनेक्ट दिखे आपको उसके अपोजिट डायरेक्शन में अपनी टेंशन डेवलप कर देनी है। तो ये आपकी टेंशन यहाँ से निकल कर आ जाएगी और आपकी दिमाग की टेंशन यहाँ से दूर हो जाएगी। ठीक है भाई, अब आ जाओ एक बहुत ही खूबसूरत कहानी के ऊपर में।
जो कि आपकी पूरी Numericals अप्रोच को एक बूस्ट प्रोवाइड करेगी, सोल्व करने के लिए आपको एक ट्रिक प्रोवाइड करेगी, एक शॉर्ट ट्रिक यहां पर आपको प्रोवाइड करेगी, ठीक है, जिसको आप लोग जानते हैं एफ बी डी। कितने लोग जानते हैं भाई इसको, बताओ जल्दी से, क्या होता है ये? Free body diagram. मैं कहता हूं कि अगर किसी को कुछ भी नहीं आता ना अभी तक, और जिसको एफ बी डी अगर समझ में आ गई है, समझ लो उसका खेल खत्म है। मतलब Numericals का खेल खत्म नहीं है, उस इंसान का खेल नहीं है, उसको तो नौकरी की जरूरत है ना। तो फ्री बॉडी डायग्राम Numericals चुटकियों में उड़ा देगा। अब ये जो फ्री डायग्राम होता है ना मेरे पास में, ये बेसिकली होता क्या है कि कोई भी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट हमें पकड़ना पड़ता है, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, पूरा सिस्टम मेरे पास में गिवन होगा, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को आप पकड़ो और उसके ऊपर में जितने भी फोर्सेस लग रहे होते हैं ना, जितने भी फोर्सेस लगते हो, लग रहे होते हैं, उनका बेसिकली एक रिप्रेजेंटेशन है। ये क्या ये रिप्रेजेंटेशन है? जितने भी फोर्सेस किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर में लग रहे हैं, किसमें, एक सिस्टम के ऊपर में, ठीक है, और उसके ऊपर में जितने भी वेलोसिटी जो भी मेरे पास में फोर्सेस लगे हैं पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर में, उन सभी का एक रिप्रेजेंटेशन होता है। आप सभी, चाहे मेरे पास में वो फोर्सेस कॉन्टैक्ट फोर्स हो या फिर नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स हो, इन सभी फोर्सेस को ऊपर, उसके ऊपर में क्या करना होता है, हमें रिप्रेजेंट करना होता है। और ये रिप्रेजेंट करने के बाद में हमारी जो अप्रोच रहती है वो हमें निकालना होता है उसकी क्या वेलोसिटी होगी ऑब्जेक्ट की, क्या उसका एक्सेलेरेशन होगा। ये दो चीज इसकी कहानियों इस एफबीडी का यूज करते हुए चलते हैं। और जब हमें एक्सेलेरेशन पता लग गया तो हम इजीली उसका फोर्स भी निकाल सकते हैं, और वेलोसिटी पता लग गई तो हम इजीली उसका मोमेंटम भी निकाल सकते हैं। मास तो हमें पता ही होगा क्योंकि कांस्टेंट लेकर चलेंगे। तो ये कहानी हमें एफबीडी से समझ में आती है। आप कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, चलो एक क्वेश्चन के आ, वे से हम इसको समझते हैं, एक से ही आपको समझ में आ जाएगा जो मैं समझाना चाह रहा हूं। मान लो मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट है, सिर्फ अभी मैं आपको किसी भी ऑब्जेक्ट की एफबीडी बनाना सिखा रहा हूं। हमेशा आगे से आपको एफबीडी से ही काम करना पड़ेगा, उससे क्वेश्चन थोड़े इजी हो जाते हैं हमारे लिए। अभी चीजों को ना जोड़ते चलो, अभी मैं आपको वो अप्रोच नहीं समझ, अभी मैं कड़ी दर कड़ी आपको चीजें समझा रहा हूं, और जब मैं लास्ट में आपको बताऊंगा तो इन सभी को आपको जोड़ना है। जब ये जुड़ जाएंगे ना तो ये Numericals भी आप चुटकियों में उड़ाने शुरू कर देंगे। जैसे मैंने नॉर्मल फोर्स आपको बताई है, तो नॉर्मल फोर्स जो आप लोग को सिर्फ एक डेफिनेशन ध्यान रखनी है कि कैसे लगती है, उसका कंसेप्ट आपको समझ में आना चाहिए। फिर मैंने आपको टेंशन बताया, टेंशन में इतनी थ्योरी जो आपको समझाई है उसका मेन मोटिव ये था कि किस डायरेक्शन में लगती है और किस मैग्नीट्यूड में और कैसे लगती है, यानी कि अलोंग the length लगती है और वो हमेशा रिड्यूस करने की कोशिश करती है, ठीक है। अब जो एफबीडी है ये इन सभी चीजों को जो पीछे हमने अभी तक पढ़ी है उनका सबका सम अप करके यहाँ पर जोड़ने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमने सीखा कि ये मान लो मेरे पास में एक ब्लॉक है, ये ब्लॉक मान लेता हूं मैं बी ब्लॉक है, और ये दूसरा ब्लॉक है, ए ब्लॉक यहाँ पर इसके साथ में कनेक्ट है, ये टच हो रहा है, ये ए ब्लॉक है। और तीसरा जो ब्लॉक मैंने लिया है वो यहाँ पर मैंने इसका ब्लॉक सी ले लिया। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, सेम एज इट इज. तो ये हमने तीन ब्लॉक ले लिए और ये नीचे ग्राउंड सरफेस पर रखा हुआ है, ये हॉरिजॉन्टली अभी रखा है मैंने, इसको इंक्लाइंड पर भी रख सकता हूँ। इंक्लाइंड से आपको समझ में आया कि चीजें कुछ चेंज नहीं होंगी, सिर्फ एक हमारे पास में जो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, कौन सी, ग्रेविटेशनल फोर्स जो कि mg होती है, उसकी डायरेक्शन बदल जाती है बस, कि अगर हॉरिजॉन्टल पर रख रहे हैं तो वो सीधा हमारे पास में mg ऐसे हो गया, और अब अगर आप इंक्लाइंड पर रख रहे हैं तो ऑब्जेक्ट ऐसे रखी हुई है तो इसका हमेशा सेंटर ऑफ अर्थ की तरफ में लगेगा। ये आपको रिप्रेजेंटेशन समझ में आता है, बस इतनी सी कहानी इसमें बदल जाएगी और कुछ भी चेंज नहीं आता। इंक्लाइंड रख लो चाहे किसी भी आप वर्टिकल रख लो, कैसे भी आप उसको रखो, ठीक है भाई। अब मैंने कहा कि भाई एफबीडी बनाओ, किसकी, ए ऑब्जेक्ट की, और ये बनाने भी आनी चाहिए आप लोगों को। मैंने ए ब्लॉक को यहां से फ्री कर लिया। फ्री का मतलब है कि आप ब्लॉक को फ्री कर लाओ उस पूरे सिस्टम, ये पूरा आपको सिस्टम समझ में आता है कि इतना बड़ा मेरे पास में एक सिस्टम रखा हुआ है जिसमें तीन चार बॉडीज रखी हुई एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में रखी है। अगर समझ में नहीं आता तो कोई भी मूवीज वगैरह में आपने देखे होंगे जो शिप वगैरह होते हैं उनके ऊपर में कंटेनर्स रखे होते हैं, ऊपर नीचे कंटेनर रखे होते हैं, तो उस, उसकी एक इमेज बना लो आप, ठीक है। उसमें से उन कंटेनर्स में से एक कंटेनर को मैं निकाल कर ले आता हूँ। जैसे स्वेज नहर के अंदर में एक स्वेज नहर जो थी उसमें कंटेनर फंसे थे ना, उसी तरह का कुछ है जो काफी रेवेन्यू का लॉस हुआ था उनका, तो सिर्फ इसलिए कि वो एक सकड़ी सी उसके अंदर में स्वेज नहर थी, छोटा सा पास था उसके अंदर में, और वो ऐसे हमारे पास जो था वो फंस गया था, तो कोई भी जहाज़ वहाँ से नहीं निकल पा रहा था। और जो भी गल्फ कंट्रीज वगैरह हैं वहाँ से सारा जो तेल वगैरह या कुछ भी हुआ तो वो इसी डायरेक्शन से आता है। तो बेसिकली इसके अंदर में हज़ारों कंटेनर्स रखे हुए थे, तो इसमें काफ़ी टाइम लगा था उनको और काफ़ी लॉस भी हुआ था इसका। तो चलिए अपार्ट फ्रॉम द थिंग्स, अभी हम बात करें ए ब्लॉक की फ्री बॉडी की। तो ए ब्लॉक के ऊपर में जितने भी फोर्सेज लग रहे हैं, क्योंकि हमारी मेन डेफिनेशन क्या है एफबीडी की, कि कोई भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट आप उठाओ सिस्टम के अंदर से और उसके ऊपर में जितने भी फोर्सेज लग रहे हैं उनका बेसिकली रिप्रेजेंटेशन होता है। <coughs> और वो फोर्सेस कौन से हो सकते हैं, वो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स भी होंगे और कॉन्टैक्ट फोर्स भी होंगे। चलो भाई ए ब्लॉक को फ्री करवाया हमने, ए ब्लॉक आ जाओ भाई यहाँ पर, ये ए ब्लॉक आ गया मेरे पास में, ठीक है। अब पहली कौन सी फोर्स आपको रिप्रेजेंट करनी होती है, सबसे पहले रिप्रेजेंट करो अपनी नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स को। तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स कहाँ लगेगी, यानी कि इसका मास है, उसकी मास की वजह से एक एक्सेलेरेशन जो इसके ऊपर में वेट लगेगा या फिर मास ड्यू टू इसके ऊपर में ग्रेविटी के कारण में लगेगा, तो ये हमने रिप्रेजेंट कर दिया mg, यहाँ पर इसके ऊपर में फोर्स लगा, ठीक है भाई, यहाँ तक समझ में आती है। अब जो ब्लॉक है मेरे पास में, इसके ऊपर में एक सी ब्लॉक भी रखा हुआ है, ये सी ब्लॉक भी रखा हुआ है। तो एक मिनट, यहाँ पर मेरे पास में नीचे अर्थ है ना, ये नीचे अर्थ है, यहाँ पर अर्थ हो गया, तो mg नीचे लगी, तो इसके अपोजिट में एक रिएक्शन फोर्स भी लगेगा, और वो रिएक्शन फोर्स कहाँ जाएगा, ये रिएक्शन फोर्स मेरे पास में ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा, ये यहाँ पर रिएक्शन फोर्स लगाया किसने, अर्थ ने, इसके ऊपर में रिएक्शन फोर्स लगा दिया, ठीक है। अब जो दूसरा चीज यहाँ पर लगेगा, अर्थ लगा लो या फिर जो मेरे पास में ब्लॉक लगाएगा अभी, तो ए के ऊपर में आपने पहली तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स उसकी रिप्रेजेंट कर दी, जो कि mg था। अब जो ब्लॉक इसके ऊपर में सी रखा हुआ था वो इसके ऊपर में नीचे की डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, यानी कि नीचे की डायरेक्शन में फोर्स लगाया किसने, नॉर्मल फोर्स सी ने। अब इसका अपोजिट जो आएगा वो मेरे पास में ये नॉर्मल फोर्स ऑफ सी यहाँ पर आप रिप्रेजेंट कर देंगे, चाहे आप उसका एम जी के अपोजिट में रिप्रेजेंट करें या फिर मेरे पास में एनसी का रिप्रेजेंट करें, तो वो नॉर्मल फोर्स मेरे पास में बेसिकली इसी डायरेक्शन में लगेगा। इन दोनों का कॉम्बिनेशन के अपोजिट में यहाँ पर हमें इसका फोर्स रखना पड़ता है, ठीक है। तो ये फोर्स मेरे पास में सी ने नीचे लगाया, तो आप ये कह सकते हैं कि ए भी कंप्रेस कर रहा होगा तो वो ऊपर की डायरेक्शन में लगा रहा होगा। लेकिन अपार्ट फ्रॉम द थिंग हम बात कर रहे हैं ए को लेकर, तो ए के ऊपर में एम जी यहाँ पर लगा है, तो एम जी ने जो मेरे पास में अर्थ थी, अर्थ ने इसके ब्लॉक के ऊपर में लगाया, तो ये मेरे पास में फोर्स किसकी आई, अर्थ की वजह से आई है। अगर मैं सी की बात कर रहा होता तो सी के ऊपर में अलग से हम बात करें तो सी के ऊपर में ए ने लगाया और ए के ऊपर में सी ने लगाया, तो हमें उस पर्टिकुलर ब्लॉक के ऊपर में लगने वाले फोर्सेस को देखना होता है। अभी मैं एनसी दिखा दूंगा तो एनसी का मतलब है कि जो ए ने सी के ऊपर में लगाया। अगर मैं यहाँ पर ई ना लिख के, यानी कि अर्थ ने ना लिख के, और मैं लिख दूं जो मेरे पास में normal force due to on C, C के ऊपर में, तो वो तो ब्लॉक सी की हमने रिप्रेजेंट कर दी ना। अब हमें दे, जो देखना है वो डेफिनेशन तो ये कहती है कि जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट आपने कंसिडर करी है उस पर लगने वाले फोर्स, ठीक है भाई, ये हमने mg रिप्रेजेंट कर दिया। अच्छा, अब दूसरा जो यहाँ पर फोर्स लग रहा है वो यहाँ पर भी कांटेक्ट हो रहा है दोनों फोर्स, दोनों ऑब्जेक्ट्स का इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर में, तो ये ब्लॉक भी यहाँ पर क्या लगा रहे होंगे, फोर्स लगा रहे होंगे, तो ए के ऊपर में लगाएगा इस डायरेक्शन में, ये एन बी से हम रिप्रेजेंट कर देते हैं। और जनरली जो हम रिप्रेजेंट करते हैं इन फोर्सेस को, ये यहाँ पर ना करके हम इस डायरेक्शन में हमेशा कोशिश करते हैं कि एरो हेड ऐसे दिखाई जाए, बाहर की डायरेक्शन में दिखाई जाए, तो आप एन बी ये भी बोल सकते हैं। तो जो फोर्स ये एन बी है वो यहाँ पर आएगा। क्यों लगा ये? क्योंकि दो सरफेसेस का यहाँ पर क्या आ गया, कॉन्टैक्ट आ गया। <coughs> नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स मैंने एम जी रिप्रेजेंट किया, एम जी का अपोजिट जो मेरे पास में लगा वो अर्थ ने उसके ऊपर में कंप्रेस किया, वो फोर्स लग गई है। यहाँ पर जो एन बी मेरे पास में आया वो यानी कि वो इस डायरेक्शन में इसके ऊपर में फोर्स लगा रहा है, तो आपका because of the contact between two surfaces, तो ये इस पर्टिकुलर बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब कुछ छोटे छोटे Numericals हम कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। अभी अगर समझ में नहीं आया एफबीडी तो आगे जब इसकी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन आएंगी तब आपको और भी बेहतरीन तरीके समझ में आ जाएगा। पहला क्वेश्चन अभी आपने थोड़ी देर पहले किया भी था, मैंने कहा ये पांच है और ये दस न्यूटन इसके ऊपर में फोर्स लग रही है, तो ये ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में जाएगा। पहले आपको इसका कंस्टेंट समझना था, कंस्टेंट यानी कि ऑब्जेक्ट इसी डायरेक्शन में मूव करेगा, तो force is equal to mass into acceleration. Force ten है, मास मेरे पास में पांच है, तो एक्सेलेरेशन कितना आ जाएगा, acceleration is equal to two metre per second square आपके पास में आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ, क्वेश्चन नंबर सेकंड नोट करें और इसमें समझने की कोशिश करेंगे आप कि ये मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, सेम ऑब्जेक्ट मैंने रखा है पांच किलो का, और यहाँ पर मैंने इसके ऊपर में फोर्स लगा दिया है। बिल्कुल अब कुछ लोगों के दिमाग में आ भी गया होगा कि अरे ये तो वेक्टर है और वेक्टर कोई एंगल पर दिया जा रहा है, तो मुझे क्या कर लेना चाहिए, उसको रिजोल्व कर लेना चाहिए। और रिजोल्व किया आप लोगों ने तो यहाँ से आपको समझ में आई कि ये ऑब्जेक्ट जो है, पहले तो इसका कंस्टेंट समझो, इस ब्लॉक का कंस्टेंट समझो कि ये हवा में तोड़ नहीं सकता, ना इस जमीन के अंदर में धस सकता, क्योंकि जो हम कंस्टेंट लेके चल रहे हैं हमने बिल्कुल सॉलिड चीज मान रखी है, यानी कि नीचे की साइड में नहीं जा सकता, ना ये हवा में उड़ सकता। तो इसका कंस्टेंट समझ में आया पहली चीज कि ये मेरे पास में हॉरिजॉन्टली चलेगा, हॉरिजॉन्टली चलेगा। अब हॉरिजॉन्टली चलेगा तो इसका एक्सेलेरेशन कहीं ना कहीं इस ऑब्जेक्ट में इस डायरेक्शन में आएगा, यानी कि इस एक्सेलेरेशन की वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है। तो ऑब्जेक्ट को इस डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में, यानी कि हॉरिजॉन्टली मूव करेगा। तो हॉरिजॉन्टली मूव करने के लिए आ, कोई भी ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टली कब मूव करेगी भाई? आपने एक फोर्स लगाई वाई डायरेक्शन में तो ऑब्जेक्ट करेगी इसी डायरेक्शन में, यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन मूव करेगी, और एक ऑब्जेक्ट पे आपने उसकी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में उसके ऊपर में फोर्स लगाई है तो ऑब्जेक्ट उसी डायरेक्शन मूव करेगी ना, इस डायरेक्शन मूव करेगी। तो ये जो फोर्स यहां पर लगी हुई है तो इसका कंपोनेंट हम रिजोल्व करें, अगर मैं यहां पर थोड़ा सा इसका बनाऊं तो इसको कंपोनेंट को रिजोल्व करोगे तो ये 10 है मेरे पास में, तो ये कंपोनेंट कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा मेरे पास में 8, और ये वाला जो इसका वर्टिकल कंपोनेंट है ये आ गया 6। ये समझ में आता है कि नहीं भाई? ये कहानी तो हम बहुत पहले से समझते आ रहे हैं कि 37 डिग्री है तो यहाँ पर कितना हो जाता है इसका, और ये मेरे पास में 10 है तो ये 8 हो गई वैल्यू और ये इसकी 6 हो गई है। अगर नहीं आता है तो भाई पिछले लेक्चर से एक बार जरूर देख लेना, चीजें वहीं से जुड़ी हुई है, क्योंकि जो यहां पर आएगा वो आएगा मेरे पास में 10 कोस 37, और 10 कोस 37 की वैल्यू कितनी होती है, 4/5 होती है, तो 5 से 2 और ये मेरे पास में 8 आ गया, तो यहाँ पर 8 आ गया इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। और दूसरा जो होती है 10 इंटू में आ, कितना आएगा भैया 3/5, तो 5 2 और ये 6, तो ये वर्टिकल जो कंपोनेंट आया इस फोर्स का, जो हमने यहाँ पर 10 न्यूटन लगाई थी उसका 6 आया। तो कंस्टेंट से हमें ये समझ में आता है कि ये फोर्स जो है मेरे पास में, ये इसके ऊपर में कंप्रेस कर रही है, यानी कि इसका वेट जो नीचे की साइड में लग रहा है, पहली जो फोर्स लगेगी इसका मास मेरे पास में 5 है, तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स पता लगा कि 50 है। साथ ही दूसरा जो इसका फोर्स है वो नीचे की साइड में लग रहा है, कितना 6 हो गया, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितने लगे, पचास प्लस में छह, तो टोटल इसका अपोज करने के लिए मेरे पास में एक नॉर्मल फोर्स जितना इस सरफेस के कॉन्टैक्ट में आई है उसका एक अपोज करेगी, यानी कि इसका नॉर्मल फोर्स यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। तो नॉर्मल फोर्स की आपके पास में वैल्यू कितनी आ गई है, तो पचास प्लस में छह, तभी तो ब्लॉक यहाँ पर स्टेबल है भाई, जितनी फोर्स नीचे लगी है उतनी फोर्स ऊपर लगेगी तभी तो ब्लॉक यहाँ पर है, नहीं तो हवा में उड़ जाएगा वो, ऊपर ज्यादा फोर्स हुई तो ऊपर उड़ जाएगा। तो हमें वर्टिकल डायरेक्शन में पहले निकालना है, तो वाई डायरेक्शन में मुझे समझ में आया कि अगर इस ब्लॉक को यहीं पर रखना है, यानी कि हॉरिजॉन्टली चलना है, तो इसका ऊपर वाला कंपोनेंट ये और इसका जो एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के कारण में मेरे पास में फोर्स लगा वो 50 आया, तो ये दोनों फोर्सेज जो हैं उनका समअप, क्योंकि डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहे हैं, इतना ही ऊपर में लगेगा, तो वाई डायरेक्शन आपको आ गई है। अच्छा जी, अब जो वर्टिकल डायरेक्शन आपको समझ में आ गई है तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की आप कहानी समझो। तो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आप देख रहे हैं कि ये ब्लॉक है मेरे पास में 5 केजी का, इसके ऊपर में फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रही है 8 न्यूटन, और ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, यानी कि एक्सेलेरेशन इस ऑब्जेक्ट में इस डायरेक्शन में आएगा। तो एक्स डायरेक्शन में, यानी कि उसकी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, सिंपली भाषा बोले तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, तो force that is equal to mass into में acceleration in the x side और फोर्स इनटू में एक्स साइड, तो ये 8 आ गया।
मास मेरे पास में कितना है, पाँच है, और एक्सेलेरेशन ए एक्स है, तो ए एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ गई, eight by five metre per second square. यानी कि ये एक्सेलेरेशन रेस्पॉन्सिबल है इस ऑब्जेक्ट को कहां पर ले जाने के लिए, हॉरिजॉन्टली ले जाने के लिए। तो जब भी कोई इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर में आपको चीजें मिलती हैं तो पहले तो उसकी एफबीडी बना लो आप लोग, एफबीडी बना लो या नॉर्मली भी आपको समझ में आती हैं चीजें तो आप उसकी यहीं पर रिप्रेजेंटेशन करना सीख लो और वेक्टर को आप रिजोल्व कर लो। उसके दो कंपोनेंट्स को तोड़ो, पहला उसका वर्टिकल और दूसरा हॉरिजॉन्टल, क्योंकि हमें कंस्टेंट ये है कि जो ऑब्जेक्ट है वो हॉरिजॉन्टली चलेगी, यानी कि उसकी एक व्यवस्था है, वो विवश है कि इस ऑब्जेक्ट को हमेशा इसी डायरेक्शन में जाना है। ठीक है, कुछ अजम्पशन हमें इसके अंदर में लेके चलने पड़ते हैं। तो ये ऑब्जेक्ट इसी डायरेक्शन में जाएगा, तो इस डायरेक्शन में जाना है तो वर्टिकल कंपोनेंट्स को इक्वल होना पड़ेगा। तो नॉर्मल फोर्स हमेशा आपकी क्या गई है कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो होगा वो कंप्रेस कर रहे हैं, यानी कि इस कॉन्टैक्ट सरफेस को कंप्रेस कर रहा है, जो कि कॉम्बिनेशन होगा पचास प्लस छह का। पचास तो हमेशा लगेगा इसका, क्योंकि ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स आ गई, और छह किसके कारण में आई है, जो उसके कॉन्टैक्ट सरफेस के कारण में आई है, यानी कि ये आ गए। तो इतना जो नीचे लगा इतना ही ऊपर लगना पड़ेगा, तभी वो अपनी पोजीशन पर वो मेंटेन रख सकता है। और दूसरा जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा उसको एक्सेलेरेट करवाने काम आएगा। और जब मैंने nlm को शुरुआत करी थी तो ये चीज भी मैंने आपको समझाई थी कि पूरी nlm, पूरी फिजिक्स अगर आपको समझनी है तो आपको तीन चीजें समझ में आनी चाहिए कि पहला ऑब्जेक्ट का एक्स डायरेक्शन में क्या मोमेंट है, दूसरा वाई डायरेक्शन के अंदर में क्या मोमेंट है, और तीसरा आपको समझ में आनी चाहिए कि जो वेक्टर अगर किसी भी एंगल पर गिवन है तो उसको रिजोल्व करना। बस यहीं पर आपकी पूरी फिजिक्स खत्म हो जाती है और यहीं से चीजें आसान होनी भी शुरू हो जाती है। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं, बड़ा ही बेहतरीन लेवल का क्वेश्चन मैं आपको देता हूं। अब ट्राई करेंगे इसको वीडियो को पॉज करके। ये मान लो मेरे पास में एक ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक है भाई, ये ब्लॉक है जिसका मास मैंने दिया आपको टू के जी, और इसके ऊपर में एक फोर्स लग रही है यहाँ पर, वैल्यू कितनी दें इसकी, फिफ्टी न्यूटन दे देता हूँ मैं। ये फिफ्टी न्यूटन लगा हुआ है और ये डेफिनेटली कोई ना कोई एंगल पर लग रही है, और ये एंगल मैंने दे दिया थर्टी सेवन डिग्री। और दूसरी जो फोर्स इसके ऊपर में लग रही है इस कॉर्नर पर लग रही है, इनकी डायरेक्शन ये है भाई, और इसकी डायरेक्शन ये है, और ये फोर्स जो लग रही है ये लग रही है फिफ्टी थ्री डिग्री एंगल पर, और ये ट्वेंटी न्यूटन। अब बहुत सारे लोगों का ये डाउट था कि हमेशा थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री ही मिलेंगे। बिल्कुल भाई, मैक्सिमम केस के अंदर में आपको जो ये एंगल्स की वैल्यू मिलती है ना फिजिक्स के अंदर में थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री मिलते हैं, क्योंकि इनकी वैल्यूज निकालना थोड़ा इजी हो जाता है। बाकी फोर्टी फाइव वगैरह ये तो सबको पता है, जिसने अगर ये ट्रिक्स वगैरह जो अभी समझाई है आप लोगों को कि फोर बाई फाइव कब आएगी, थ्री बाई फाइव कब आएगी, ये जनरली कोई नहीं पढ़ता, तो इनको एंगल्स को देख के घबरा जाता है और वहां पर गड़बड़ हो जाती है क्वेश्चंस की। तो इसलिए इनको स्टैंडर्ड हमने माना हुआ है कि इन्हीं का हम मैक्सिमम यूज करते हैं। तो क्वेश्चंस के अंदर में भी आप रिफ्लेक्ट, ये चीजें रिफ्लेक्ट हो रही हैं कि बार बार मैं इन्हीं वैल्यूज को यहाँ पर लेता हूँ ताकि आप फैमिलियर हो जाओ इन दोनों एंगल्स के थ्रू। चलो इसको शुरुआत करो। तो मुझे क्या करना चाहिए इस ब्लॉक का, सबसे पहले इस ब्लॉक का मुझे एफबीडी बना लेना चाहिए। आप पिछले क्वेश्चन का भी एफबीडी बनाया आपने, जो पिछला क्वेश्चन था उसमें आपने देखा कि ऑब्जेक्ट के ऊपर में जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं वो सारे आपने यहाँ पर डिफाइन कर दिए। चलो यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट का हम एफबीडी बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो टू केजी का ब्लॉक है मेरे पास में, this is two KG, पहली इस पे नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स कहां लग रही होगी, इसकी नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स लग रही होगी because of the earth gravitational force, जो कि मास इंटू में ग्रेविटी यानी कि टू इंटू में ten that is equal to twenty newton यहां पर लग रहा होगा। ठीक है भाई, अब दो फोर्सेज लग रहे हैं, एक फोर्स यहां पर लग रहा है और दूसरा फोर्स यहां पर लग रहा है। तो इसको आपको क्या कर लेना चाहिए, रिजोल्व कर लेना चाहिए, और इसके दो कंपोनेंट आएंगे। इस वाले का आप करोगे कंपोनेंट तो ये वाला कंपोनेंट इस डायरेक्शन में कितना आएगा भाई, ये this is equal to forty, horizontally forty आएगा, और इस दूसरी फोर्स का जो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कंपोनेंट आया वो कितना आएगा, थर्टी आएगा, क्योंकि ये वैल्यू मैंने आपको फिफ्टी दी है। तो इसको तोड़ के देखो, जो अभी पिछला में पिछले पिछले क्वेश्चन के अंदर मैंने तरीका बताया था कि कोस थर्टी सेवन और साइन थर्टी सेवन वाली वैल्यूज आप लोग करके देख लो, थर्टी सेवन डिग्री था ये। ठीक है भाई, तो ये कंपोनेंट इसका फोर्टी आ गया और इसका वर्टिकल कंपोनेंट इसका थर्टी आ गया। ठीक है भाई, अब ये वाला जो वैल्यू है इसको भी तो रिजोल्व करोगे ट्वेंटी न्यूटन को, तो ट्वेंटी न्यूटन को आपने रिजोल्व किया तो इसका वर्टिकल कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल, क्योंकि फोर्स मेरे पास में इसी डायरेक्शन में लग रही है तो ये इसकी डायरेक्शन भी इसी डायरेक्शन इसके ऊपर में लगती हुई आएगी, इसी डायरेक्शन में आएगी। ठीक है भाई, तो ये कितना कंपोनेंट आ जाएगा, यहां से आपका कंपोनेंट आएगा ट्वेल्व, ये करना इसको सोल्व, और इसको जब आप वर्टिकल कंपोनेंट को तोड़ेंगे, क्योंकि ये वैल्यू मेरे पास में ट्वेंटी न्यूटन गिवन है, तो इसका वर्टिकल कंपोनेंट है वो आपके पास में कितना आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा आपके पास में सिक्सटीन। अच्छा, किसी के दिमाग में ये तो नहीं आ रहा है कि अच्छा पचास भी लग रहा है, तीस भी लग रहा है, चालीस भी लग रहा है, बीस भी लग रहा है, बारह भी लग रहा है, सोलह भी लग रहा है। नहीं भाई, ये नहीं लग रहा है, ये तो सिर्फ मैंने दिखाने के लिए किया है। जब आपने इस फोर्स को दो हिस्सों में तोड़ दिया बारह और सोलह, तो उसका रिजल्टेंट है ट्वेंटी। आप इसको रिमूव भी कर सकते हो, यहां से आप हटा दो इसको चाहे, ठीक है ना। ये पचास नहीं लग रहा है, ये तो सिर्फ दिखाने का तरीका होता है कि ये दोनों का आप रिजल्टेंट निकाल के देखोगे, रिजल्टेंट निकालना आता है कि नहीं आता, थर्टी का स्क्वायर प्लस में फोर्टी का स्क्वायर, आप ये जो करोगे ना इनका, तो ये रिजल्ट आपका पचास ही आएगा। यानी कि आपने फोर्स ये लगाई है, ऑब्जेक्ट इन दोनों के रिजल्टेंट में की डायरेक्शन में मूव करती है। ठीक है, और दूसरा ये मेरे पास में फोर्सेज हो चुकी हैं, ये कौन सी फोर्स है जो आपने लगाई हुई है, यानी कि कॉन्टैक्ट फोर्स इसके ऊपर में जो ऑब्जेक्ट पे लग रही है, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स ये लगा दिया आपने। ठीक है, अब जो ऑब्जेक्ट है मेरे पास में, जो टोटल ये सरफेस जो है, जो सरफेस का कॉन्टैक्ट हुआ है मेरे पास में यहां पर, तो ये अपने आप में एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा, और वो नॉर्मल फोर्स कितनी लगेगी, ये मेरे पास में इस डायरेक्शन में जाएगी नॉर्मल फोर्स, इसको आपने एन से रिप्रेजेंट कर दिया। लेकिन अगर मैं खाली इन दोनों की बात करूं कि ये ट्वेंटी न्यूटन ही इतना हो जाए, तब तो आप देख रहे होंगे कि 16 न्यूटन और 30 न्यूटन और भी मेरे पास में डाउनवर्ड डायरेक्शन पे लग रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं इनका भी कॉम्बिनेशन मेरे पास में इस ऑब्जेक्ट को कहां धकेल रहा है, नीचे की डायरेक्शन में धकेलने की कोशिश कर रहा है। तो मैं पहले किसकी बात करता हूं, अपने वर्टिकल डायरेक्शन की बात कर लेता हूं। तो वर्टिकल डायरेक्शन में आप देख रहे हैं तो जो फोर्स मेरे पास में, अगर इसका कंस्टेंट ये है, पहला कि कंस्टेंट ये है कि ऑब्जेक्ट को किस डायरेक्शन मूव करना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट को मूव करना पड़ेगा इस डायरेक्शन में, क्योंकि हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर में उसका कंस्ट्रेंट है, तो ये इसका एक्सेलरेशन होगा। और अगर ऑब्जेक्ट को इसी डायरेक्शन में मूव करना है तो जो इसकी वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर में मोमेंट है वो क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। मोमेंट जो है मेरे पास में जीरो होनी चाहिए, और जीरो है तो जो मेरे पास में नॉर्मल फोर्स है वो इक्वल होनी चाहिए जो उसके ऊपर में डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्सेस लग रहे हैं। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में देख रहे हो वाई डायरेक्शन में ट्वेंटी लग रहा है, फिर ये सिक्सटीन भी लग रहा है तो सिक्सटीन भी इसके पास में आ जाएगा, और ये थर्टी भी लग रहा है तो थर्टी भी आ गया। तो टोटल आपके पास में कितना है ये तीस भी पचास और सोलह कितना हो गया भाई ये सिक्सटी सिक्स न्यूटन। यानी कि जो नॉर्मल फोर्स इसके ऊपर में लगी है, जो नॉर्मल फोर्स किसके कारण में, अर्थ के कारण में, ठीक है ना। तो अर्थ के ऊपर में टोटल लगा ट्वेंटी प्लस में जो इसके ऊपर से फोर्स लग रही थी वो सारा ऊपर से जो प्रेशर पड़ रहा था वो सारा नीचे की डायरेक्शन में तो जा रहा है भाई, ये तीस ही हो गया और सोलह ये हो गया, तो ये सारा नीचे की डायरेक्शन में लग रहा है। इसको अपोज करने के लिए, यानी इसको जो अर्थ है वो रिवर्ट करने के लिए भाई कि मेरे पास में तो आपके दो कॉम्बिनेशन आ गए, कॉन्टैक्ट फोर्स का और एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स का कॉम्बिनेशन आ गया, तो इतना ही फोर्स मैं आपके ऊपर में वापसी लगाने की कोशिश करूंगे। तो ठीक है भाई, वापसी लगा दो आप, आपने 66 नीचे की डायरेक्शन में लगाया तो 66 अर्थ ऊपर की डायरेक्शन में लगाएगी ताकि वो ब्लॉक वहां पर रुका रहे। अगर आपने कंस्टेंट को फॉलो नहीं करवाया तो ये क्या करेगा, धरती के अंदर में धंस जाएगा, जो कि हमें इसको नीचे की साइड में धसाना नहीं है। ठीक है भाई, तो वर्टिकल आपको चीजें समझ में आ गई कि वर्टिकल का सारा खेल खत्म, और एक्सेलेरेशन वहां पर जीरो है तो वेलोसिटी भी वहां पर जीरो होगी, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट भी वहां पर जीरो हो गई है। वाई डायरेक्शन की बात कर रहा हूँ, वाई डायरेक्शन यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर में तो जो चीज निकालना चाहिए वो सारी निकल गई है। अब कहानी बात करें जो हमारे पास में एक्स डायरेक्शन की मोमेंट क्या रहेगी, तो एक्स डायरेक्शन में क्या निकालना आपको, एक्सेलेरेशन निकालना है। पहली चीज एक्सेलेरेशन निकल गया तो आप सारी चीजें उसकी निकाल सकते हैं। तो एक्सेलेरेशन के लिए समझो कि ये जो ऑब्जेक्ट था इसके ऊपर में मास था इसका कितना भाई, टू के जी था, टू के जी मास रखा मेरे पास में, और इस पे वर्टिकल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स कौन से लग रहे हैं, एक तो 40 न्यूटन लग रहा है ये रहा, और एक 12 न्यूटन लग रहा है जो कि इसके साइड में लग रहा है। तो मैं इसको रिप्रेजेंट कर दूं कि 12 वाला न्यूटन, 12 न्यूटन फोर्स इस डायरेक्शन में और 40 न्यूटन फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। वही कहा ना कि हम जनरली जो फोर्सेज होते हैं उनको आउटवर्ड डायरेक्शन में दिखाने की कोशिश करते हैं। ये लगा था ऐसे 40 और यहां पर लगा था 12, लेकिन इसको मैंने रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ ये कर दिया कि 40 यहाँ पर है और ये 12 यहाँ पर है, क्योंकि ये अगर मैं इसी को आगे की तरफ में फॉरवर्ड करूं तो ये भी आपको 40 समझ में आता है और यहाँ से इस डायरेक्शन में लेके जाओगे तो भी आपको ये 12 समझ में आता है। ठीक है, तो इससे हमें थोड़ा इक्विवेलेंट बनाने में ईजी हो जाता है, आप करने को तो इससे भी कर सकते हैं। तो वो यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं कि जिस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लगेगा उसी डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट मूव करेगा। तो हम इसका दूसरा केस एक निकाल लेते हैं कि एफ नेट फोर्स इस पर कितना लग रहा होगा। तो ये माइनस में ये 40 माइनस में 12, तो आपके पास में है 28 न्यूटन आपके पास में आ गया। तो इस बॉडी पर इस डायरेक्शन में 28 न्यूटन लग रहा है और बॉडी का एक्सेलेरेशन भी इसी डायरेक्शन के अंदर में है, क्योंकि उसका कंस्टेंट से हमें समझ में आती है चीजें। तो force is equal to mass into acceleration, force is 28 newton, mass is equal to 2, acceleration आप निकाल सकते हैं that is 14 metre per second square. तो ये आपका इससे आंसर निकल कर आ जाता है। ठीक है भाई, अब एक थोड़ा सा इंक्लाइंड स्पेस का भी ले लेते हैं। तो इंक्लाइंड का मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूं आप के लिए। ये मान लो मेरे पास में एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, इन पे बहुत न्यूमेरिकल करेंगे, अभी तो सिर्फ एक ये कहने कि बच्चों वाला खेल है वो चल रहा है। ये ऑब्जेक्ट मेरे पास में रखी हुई है, ये मास है इसका m और आपको ये थीटा एंगल पर रखा हुआ है, बताना है कि कितना एक्सेलेरेशन है, फाइंड एक्सेलेरेशन आपको कैलकुलेट करना है। तो इसका पहले तो ये समझो कि इसका कंस्ट्रेंट क्या होगा, यानी इस ऑब्जेक्ट की क्या टेंडेंसी हो सकती है। इस ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी ये है कि ये आ, समझ में आएगा कि ये ऑब्जेक्ट जो है अगर आपने एक स्लोप पर रख दिया है तो इसकी टेंडेंसी होगी कि नीचे की डायरेक्शन में आने की, इस डायरेक्शन में आने की। तो इसका कंस्टेंट आपको समझ में आया कि ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में है तो इसका एक्सेलेरेशन भी इसी डायरेक्शन के अंदर में रहेगा, यानी कि ऑब्जेक्ट को इसी डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा। तो मैं इसका एफबीडी बना लूँ यहाँ पर, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे ही डिफाइन कर देता हूँ जैसे यहाँ पर गिवन है, आ, हल्के से इसको आ, लाइन बना देते हैं और ये चीजें। अच्छा, दो पॉइंट यहाँ पर आप नोट करेंगे। पहली, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स को रिप्रेजेंट करो, तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स मैंने रिप्रेजेंट किया तो वो तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के कारण में लगता है, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण में लगेगा। तो ये ऑब्जेक्ट नीचे की साइड में इस डायरेक्शन में दिखाऊं इसका या इस डायरेक्शन में दिखाऊं, भाई अर्थ तो इस सरफेस पे ऐसे है ना, तो ये फोर्स जो लगेगा वो हमेशा नीचे की साइड में लगेगा, जिसको आप जानेंगे एमजी के नाम से। ये मेरे पास में एमजी हो गया, ठीक। अब जो कॉन्टैक्ट फोर्स की बात करूं, दूसरा जो कॉन्टैक्ट फोर्स लगेंगे, तो ये ब्लॉक जो है, ये ब्लॉक जो है इस सरफेस को, जो यहां पर आपका सरफेस बना हुआ है, इसको परपेंडिकुलरली इसके ऊपर में फोर्स लगेगी, तो ये परपेंडिकुलर फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगी। ये मेरे पास में हो गया ये फोर्स, ये वाला फोर्स हो गया ना, यहाँ पर जो मेरे पास में फोर्स लगा है नीचे की साइड में, किसने लगाया, ये ए ब्लॉक ने इस सरफेस के ऊपर में लगाया जो बी ब्लॉक था। तो ये मेरे पास में normal force on B because of the A. अब बी भी कहेगा भाई मैं भी आपके ऊपर में फोर्स लगाना चाह रहा हूं, ठीक है भाई लगा दो फोर्स। तो आप कहां लगाओगे, जो सरफेस आपका था उसी के परपेंडिकुलर लगाऊंगा मैं, तो ये लगा दिया किसने, एन ए ने, सॉरी एन मेरे पास नीचे कौन सा, हाँ एन ए के ऊपर में किसने लगाया, बी ने लगाया, तो ये फोर्स ऊपर आ गया, ठीक है। अब ये जो वेक्टर था मेरे पास में, ये भाई कुछ ना कुछ एंगल पर आ गया। अच्छा एक चीज इसके अंदर में आप लोग ये की पॉइंट नोट करेंगे कि आगे जब भी इंक्लाइंड स्पेस आएंगे तो ये जो नॉर्मल बनेगा ना यहाँ पर, ये वाला जो बनेगा और ये जो मेरे पास में mg, इनके बीच में हमेशा एक एंगल बनेगा जो नॉर्मल फोर्स लगेगी, और ये जो मेरे पास में mg बनकर आएगा, तो ये जितना एंगल होगा ना, ये जितना एंगल होगा इतना ही एंगल ये इन दोनों के बीच में रहने वाला है। इसके ऊपर में कैसे बनता है वो सारी कैलकुलेशन मैं आपको आगे समझाऊंगा, क्योंकि ये थीटा है मेरे पास में, ठीक, और ये मेरे पास में टोटल जो निकल के आता है ये वाला एंगल, ये मेरे ये मेरे पास में 90 क्योंकि परपेंडिकुलर होता है, और ये जो एंगल आएगा आप इसके ऊपर में परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये जो आएगा ये मेरे पास में 90 माइनस थीटा आएगा, और 90 माइनस थीटा माइनस में 90, तो ये मेरे पास में थीटा बनकर यहाँ पर रिप्रेजेंट होता है। तो जितना एंगल यहाँ पर इंक्लाइन का रहेगा उतना ही एंगल इन दोनों के बीच में रहेगा। यानी कि जब भी मैं आपको आगे से रिप्रेजेंट करके दूं कि ये मेरे पास में mg और ये आपको समझ में आता है कि नॉर्मल है, तो ये एंगल अगर जितने पे इंक्लाइंड है, मान लो 37 पे है तो ये इन दोनों के बीच में हमेशा 37 रहेगा, 53 पे है तो ये एंगल भी 53 रहेगा, क्योंकि ये बार बार आपका यूज होने वाला है, इसलिए यहीं पर आपको मैं फेमिलियर करना चाह रहा हूं उससे।
बाकी पूरे कंसेप्ट को आगे लेके चलेंगे। तो ये मेरे पास में हो गया, एक एंगल पर आ गया जो mg है। अब ये वेक्टर है mg अपने आप में, एक वेक्टर क्वांटिटी है और ये एंगल भी बना रहा है इस परपेंडिकुलर के साथ में। तो इसको भाई मुझे क्या करना पड़ेगा, रिजोल्व करना पड़ेगा। और रिजोल्व करने के लिए मुझे बड़ी खूबसूरत तरीके से पता है कि दो वेक्टर्स के अंदर में रिजोल्व होगा। इधर जाएगा एम जी साइन थीटा, क्यों? क्योंकि थीटा से अपोजिट साइड में, और ये जो आएगा this is equal to M G cos theta, M G cos theta आएगा जो कि इस डायरेक्शन में आएगा। दो कंपोनेंट बनेंगे ना, एक तो इस डायरेक्शन बनेगा और एक इस डायरेक्शन में बनेगा। थीटा के साथ में एम जी कोस थीटा बनता है और इस डायरेक्शन बनेगा एम जी साइन थीटा। ठीक भाई, अब एक चीज और भी समझ में आती है कि जो इसके नीचे की डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है वो एम जी कोस थीटा है, जो कि इसका नॉर्मल फोर्स होगा, बी ए के ऊपर में लगा रहा है। और अपोजिट है, अगर इस ब्लॉक को यहीं पर इसके कंस्टेंट को फॉलो करना है तो जो फोर्स एन ए के ऊपर में लगी है बी की वजह से, वो यहां पर आपके पास में आ गई एम जी कोस थीटा, यानी कि इसकी वाई डायरेक्शन की अगर बात करूं तो मैं अगर यहां पर मैं इसको ऐसे बना दूं कि ये मेरे पास में वाई डायरेक्शन है और ये मेरे पास में एक्स डायरेक्शन है, तो वाई डायरेक्शन में इसका मोमेंट क्या आया कि फोर्स जो लग रही है, जो नेट फोर्स उसके ऊपर में लग रही है वो एम जी कोस थीटा है, और जो इसको इस डायरेक्शन में लेके आ रही है, यानी कि एक्स डायरेक्शन के अंदर में बात करें या हॉरिजॉन्टल की बात करें तो एक्स डायरेक्शन में उस ऑब्जेक्ट के ऊपर में कितना फोर्स लगा भाई, एम जी साइन थीटा, और यही फोर्स है उसके अंदर में एक्सेलेरेशन लाने के लिए, यानी कि ए लाने के लिए मास इंटू में एक्सेलेरेशन, तो मास से मास कैंसिल हो गया तो एक्सेलेरेशन की वैल्यू है आपके पास में जी साइन थीटा। तो ये पॉइंट भी आप नोट करेंगे कि जब भी हमारे पास में कोई ऑब्जेक्ट आएगा आगे से तो जो उसके ऊपर में एक्सेलेरेशन लग रहा होगा, डायरेक्ट मैं आगे से यूज करूंगा जी साइन थीटा, जो यहां पर आपका एक्सेलेरेशन बना है इसकी वैल्यू जी साइन थीटा रहेगी, और थीटा कौन सा होगा, यहां पर जो एंगल लगा हुआ है। कुछ नहीं किया इसमें, सिर्फ मैंने क्या किया है आप लोगों के लिए कि इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया। फ्री बॉडी डायग्राम बनाने में मैंने इसके दो डायरेक्शन के अंदर में इसको तोड़ा है। एक मेरे पास में एन बी ए यानी कि जो वेक्टर आया था एम जी, क्योंकि एक एंगल बनाएगा जो नॉर्मल है उसके साथ में, क्योंकि नॉर्मल हमें पता है कि परपेंडिकुलर टू द सरफेस लगेगी और उसको कंप्रेस करवाने की कोशिश करेगी, तो ये डायरेक्शन नीचे की साइड में होगी। अगर इस ब्लॉक को यहीं पर रुकना है तो जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगी जिसका मैग्नीट्यूड एम जी कोस थीटा होगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लग रही है उसके बराबर होनी चाहिए, यानी कि N A B that is equal to M G cos theta रहेगा। ठीक है, वाई डायरेक्शन में खत्म, क्योंकि वाई डायरेक्शन में कोई मोमेंट नहीं है तो इसलिए इक्वल करना पड़ेगा फोर्स को। और डाउनवर्ड यानी कि इस एक्स डायरेक्शन में मुझे ऑब्जेक्ट को मूव करवाना है तो उसके ऊपर में जो फोर्स लगेगा, जो उसके अंदर में एक्सेलेरेशन आएगा एम ए होगा, और उतना ही फोर्स मेरे पास में एम जी साइन थीटा लग रहा है, तो दोनों को मैं कंपेयर करूं तो एम से एम कैंसिल और एक्सेलेरेशन की वैल्यू मेरे पास में जी साइन थीटा यहाँ पर आपके पास में निकल कर आती है। ठीक है भाई, अब एक थोड़ा सा और लेवल को उठाता हूँ क्वेश्चन को और लास्ट क्वेश्चन आज का इसको करके देखते हैं कि मान लो मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट है और यहाँ से भी आपको वही चीजें समझनी है कि कंस्ट्रेंट क्या है और कैसे हमें ऑब्जेक्ट को देखना है। ये मेरे पास में दूसरा ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर तीसरा ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट को मैंने एक फोर्स दिया है 50 न्यूटन, 50 न्यूटन का फोर्स मैंने प्रोवाइड किया है और इसका वेट है टू, इसका थ्री और इसका फाइव, तीन दो, दो तीन पाँच किलो है। इन तीनों के वेट अलग अलग डिफाइन मैंने कर दिए। मुझे बताना है कि एन थ्री फाइव यानी कि तीन पर, ब्लॉक तीन पर पांच कितनी नॉर्मल फोर्स लगा रहा होगा। अब जिसने अगर ये कंसेप्ट नहीं पढ़ा होता कि नॉर्मल फोर्स तो मतलब हमेशा यही होती है कि भाई वो नीचे अर्थ की तरफ में लगा रही है और वो उसके ऊपर में लगा रही है, तो वो वहीं पर इस क्वेश्चन को गलत कर देता। समझ नहीं समझ नहीं पाते यार, यहाँ पे तो मेरे पास में तीन और पांच के पास में कैसे मैं इसकी नॉर्मल फोर्स लगाऊं, क्योंकि आपने यहाँ पर क्लास अटेंड करी है अभी और अभी चीजों को समझा है। तो इसमें हमें ये भी चीज समझ में आती है कि जो सरफेसेज हैं वो भाई कॉन्टेक्ट में होंगे, वहां पर हमेशा नॉर्मल फोर्स लग रहा है। तो ये तीन और पांच आपस में कॉन्टेक्ट में है कि नहीं? बिल्कुल है भाई यहाँ पर। तो ये तीन जो है वो पांच पर फोर्स लगा रहा होगा और पांच वाला जो है वो तीन पर फोर्स लगा रहा होगा। तो हमें इसी की वैल्यू निकालनी है क्योंकि दोनों फोर्सेज मेरे पास में इक्वल होंगी। अच्छा जी, अब ये तो चीज समझ में आ गई कि भाई फोर्स तो यहाँ पे लगेगा N three five that will be equal to N five three, दोनों हमारे पास में इक्वल रहेंगे नॉर्मल फोर्सेस, ठीक। लेकिन मैं इस पूरे ऑब्जेक्ट को कैसे निकालूं, इसका एक्सेलरेशन अगर मुझे पता लग जाए तो मैं आराम से इन सब चीजों को कैलकुलेट कर लूंगा। अब जाओ अपने कंस्ट्रेंट के ऊपर में। कंस्ट्रेंट ये कहता है कि आपने फोर्स यहां पर लगाया तो इन तीनों ब्लॉक्स को इसी डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा, यानी कि इनके ऊपर में एक एक्सेलरेशन आ जाएगा। ये एक्सेलरेशन आ गया, यानी कि उनकी वेलोसिटी एक पर्टिकुलर रेट से चेंज हो रही होगी। तो कंस्ट्रेंट ने कहा कि भाई ऑब्जेक्ट्स को कहां मूव करना पड़ेगा, हॉरिजॉन्टली मूव करना पड़ेगा। ठीक है भाई, हॉरिजॉन्टली तो मूव करेंगे, पहली चीज। दूसरा जो ऑब्जेक्ट है यहां पर वो हॉरिजॉन्टली मूव करते करते मेरे पास में अगर इनकी वेलोसिटी डिफरेंट हो जाती है, मान लो दो मेरे पास में उसकी वेलोसिटी मान लेता हूं मैं तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तीन मीटर पर सेकंड है, और जो तीन वाला ब्लॉक है उसकी हमने मान ली चार मीटर पर सेकंड है, तो ये क्या हो गया, इनके बीच में गैप आ गया, नहीं तो बहुत आगे भाग जाएगा। तो इन तीनों को एक साथ इकट्ठा होकर चलना पड़ेगा, यानी कि तीनों ब्लॉक्स हैं उनको इकट्ठा होकर चलना पड़ेगा अगर उनको हॉरिजॉन्टली मूव करना है और कंस्ट्रेंट को फॉलो करते हुए चलना है। तो आप ये मान सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन जब भी आपको मिलेंगे तो हमेशा कितने ब्लॉक गिवन हो आप उन सबको एक कंबाइंड ब्लॉक मान लेंगे। तो आपने कंबाइंड ब्लॉक माना तो इनका सबका वेट कितना हो गया, पांच तीन आठ दो दस, यानी कि टेन के जी इनका क्या हो गया, कंबाइंड वेट हो गया। और इसके ऊपर में जो फोर्स लगेगा वो पूरा फोर्स इनके कंस्ट्रेंट को फॉलो करवाता हुआ चलेगा और इसके कंस्ट्रेंट को फॉलो करेगा, यानी कि उनकी जो व्यवस्था है कि भाई हमें तो इसी डायरेक्शन में चलना है तो तीनों को जुड़ के चलना पड़ेगा, यूनिटी दिखाकर चलना पड़ेगा। तो ये जो एक्सेलरेशन आएगा, चाहे मैं पूरे ब्लॉक सिस्टम की बात करूं चाहे मैं इंडिविजुअल की बात करूं, सभी के अंदर में सेम आएगा। ये कंसेप्ट समझो कि चाहे मैं पूरे सिस्टम की बात करूं या फिर मैं इंडिविजुअल की बात करूं तो सभी का एक्सेलेरेशन मेरे पास में क्या रहेगा, सेम। अगर ये पॉइंट समझ में आ गया तो समझ लो खत्म है कहानी आप लोगों की, इसके जो भी Numericals आप लोगों को मिलेंगे आगे। तो मैं पहले जो अप्रोच रहेगी सभी को कंबाइंड करके उनके एक्सेलेरेशन को कैलकुलेट करेंगे। तो एक्सेलेरेशन को कैलकुलेट किया तो यहां से मुझे समझ में आता है कि force is equal to ten into में ए, तो ए यहां पर आ गया आपके पास में फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये आपके पास में एक्सेलेरेशन आ गया फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है भाई। अब ये जो ऑब्जेक्ट था, यानी कि जो मेरे पास में पांच था, अगर मैं पांच की बात करूं, जो पांच वाला ब्लॉक है, इसके अंदर में एक्सेलेरेशन कितना मिलेगा मेरे को, पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा। लेकिन इसमें फोर्स लगा कौन रहा है, बाहर वाला तो एक्सटर्नल फोर्स तो लगा नहीं फिफ्टी न्यूटन, वो टूटता टूटता कुछ हिस्सा भी मेरे पास में इसके पास में पहुंचेगा, इन दोनों का हिस्सा जो है वो मेरे पास में कुछ पहुंचेगा फोर्स का। तो ये फोर्स इस पे लगाने वाला जो रेस्पॉन्सिबल है वो कहीं force is equal to five, sorry एक मिनट, इनके बीच में कॉन्टेक्ट जो हो रहा था, कॉन्टेक्ट कितना हो रहा था नॉर्मल फोर्स का, और किसने लगाई, फाइव के ऊपर में लगी है, कौन सी थ्री। जैसे ये फोर्स यहां पर लगा था ना अभी कि ये फोर्स जो तीन पांच पर लगा रहा है, पांच तीन पर, यही तो, ये इसी ब्लॉक ने तो इसको कंप्रेस करने की कोशिश करी है, धकेलने की कोशिश करी है, तो यही तो फोर्स होगा जो इसको चलाने के काम आएगा। भाई इस पे लग रहा है इसकी वजह से, और इस पे लग रहा है ये जो हमने बाहर से एक्सटर्नल फोर्स लगा रही है, तो एक दूसरे को आगे धकेलते हुए चलेंगे ना। तो हमें अगर ये पता लग जाए कि तीन पांच पर कितनी फोर्स लगा रहा है, तो पांच तीन पर कितने लगा रहा हूँ ये भी मुझे पता लग जाएगी। तो मुझे ये समझ में आता है कि पांच जो ब्लॉक है, पांच किलो वाला ब्लॉक है, वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और उसके अंदर में एक्सेलेरेशन पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर का आ रहा है, तो रेस्पॉन्सिबल कौन है उसको आगे मूव करवाने के लिए, ये फोर्स है जो नॉर्मल फोर्स है, फाइव एफ थ्री होगा। तो एक्सेलेरेशन मुझे पता है, मास उस ऑब्जेक्ट का पता है, तो हम नहीं निकाल सकते, पांच मास हो गया और पांच उसका एक्सेलेरेशन हो गया, यानी कि 25 न्यूटन हो गया। अब चाहे मेरे पास पांच तीन पूछे या तीन पांच पूछे, तो दोनों की वैल्यूज यहाँ पर क्या रहेंगी आपके पास में सेम रहेंगी। तो ये जो ब्लॉक सिस्टम था यहाँ पर जो बना हुआ था, इनके बीच में जो कॉन्टैक्ट बना हुआ था, तो ये ब्लॉक इसके ऊपर में धकेल रहा है कॉन्टैक्ट सरफेस पर कितनी स्पीड, कितनी वेलोसिटी से फोर्स है, 25 न्यूटन से, और रिवर्ट में ये ब्लॉक भी कितने से धकेलेगा इसको, 25 न्यूटन से। लेकिन एक्सटर्नल फोर्स है वो 50 है, जो कि इनको क्या कर रही है, कंटिन्यूअसली आगे की डायरेक्शन मूव करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। भाई 50 तो ये इस डायरेक्शन में लगा हुआ है, 25 एक दूसरे के बीच में लगा रहे हैं, तो नेट फोर्स कितना आ रहा है, 25 न्यूटन आ रहा है ना, जो आगे की तरफ में धकेल रहा है, जिसकी वजह से तो इन ऑब्जेक्ट के बीच में क्या है, एक एक्सेलेरेशन यहाँ पर डेवलप हो रहा है। तो ये कहानी होती है जब भी आपको दो सरफेसेस कॉन्टेक्ट में मिलते हैं, तो ये समझ में आना चाहिए कि उनको आगे चलाने के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन है, उनके बीच में जो कॉन्टेक्ट हुआ है तो वहां पर एक दूसरे को धकेलने की कोशिश कर रहे हैं और वहां पर एक फोर्स जनरेट हो जाता है और वही फोर्स रेस्पॉन्सिबल होता है उन ऑब्जेक्ट्स को आगे मूव करवाने के लिए। और वो एक्सेलेरेशन मुझे अगर उनका पता लग जाए, जो कि मैं कंबाइंड बॉडी मानकर करूंगा, कंबाइंड बॉडी से हम उसके एक्सेलेरेशन को निकाल लेंगे, तो यहां से आप उसकी इजीली कितनी नॉर्मल फोर्स लग रही होगी वो निकाल सकते हैं। अच्छा, अभी तो ये मैंने आपसे पूछा कि फाइव थ्री पर कितना लग रहा है, अब मेरे को आप लोग बताएंगे कि दो और तीन के बीच में, दो और तीन के बीच में कितना नॉर्मल फोर्स लगा हुआ है, यानी कि दो ब्लॉक्स और बने हुए हैं ना, एक दो का बना हुआ है और एक आपके पास में तीन का बना हुआ है, तो यहाँ पर इनके बीच में फोर्स जो नॉर्मल फोर्स लगेगा, पहले तो बताओ नॉर्मल फोर्स लगेगा या नहीं लगेगा? लगेगा, क्योंकि दोनों कॉन्टेक्ट कर रहे हैं और कॉन्टेक्ट कर रहे हैं तो जो नॉर्मल फोर्स लगेगा वो इनके परपेंडिकुलर टू द सरफेस लगेगा और एक दूसरे को कंप्रेस करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो फोर्स आएगा यानी कि एन टू थ्री बताना है और एन थ्री टू बताना है आपको, ये दोनों फोर्सेस आप मेरे को जरूर बताएं इसके अंदर में, ठीक है। तो ये कहानी थी आपकी जितने भी बेसिक इसका था। अगली जो क्लास रहेगी बहुत इंपॉर्टेंट क्लास रहेगी, जिसमें मैं आप लोगों से बात करूंगा टेंशन से रिलेटेड क्वेश्चंस को लेकर। फिर हम जो हमारे पास में पुली बेस्ड सिस्टम आते हैं, पुली कंस्ट्रेंट को लेकर आते हैं, तो वहां पर दोबारा से इन्हीं टेंशन का यूज करेंगे। <coughs> ब्लॉक सिस्टम को देखेंगे, पहले आ, कभी इंक्लाइंड स्पेस पर रखेंगे, कभी प्लेन सरफेस पर रखेंगे, तो बड़ी खूबसूरत कहानी वहां पर आएगी। और सबके अंदर में अप्रोच पता है, पूरी nlm के अंदर में एक ही अप्रोच समझनी है कि एक्स डायरेक्शन में क्या लगा फोर्स, वाई डायरेक्शन में क्या फोर्स लगा, और जिस भी डायरेक्शन में आपसे एक्सेलेरेशन पूछ रहा है, जो भी कंस्ट्रेंट उसका फॉलो करवाना है कि वाई डायरेक्शन में मूव करेगा या एक्स डायरेक्शन मूव करेगा, तो बस एक्सेलेरेशन निकाल लो। अगर एक्सेलेरेशन निकाल लिया तो समझ लो कहानी खत्म है इसकी पूरी nlm की, कुछ नहीं बचा। और जो लो, लो आपने पढ़ा है ना कि force is equal to mass into acceleration, और ये किसके कारण में आता है, force is equal to dp by में dt, तो ये चेंज इन मोमेंटम है, क्योंकि मास को हम कांस्टेंट मान के चल रहे हैं, तो हमारी पूरी कहानी nlm में फोर्स निकालने की होती है। फोर्स निकालना है तो मुझे एक्सेलेरेशन का पता होना चाहिए, और एक्सेलेरेशन के तरीके मैंने अभी आपको समझाए हैं, जो आपको कॉन्टैक्ट फोर्स का भी कंसेप्ट समझ में आया, कैसे इनके बीच में कॉन्टैक्ट लगी, कैसे इंक्लाइंड स्पेस के ऊपर में आप एक्सेलेरेशन निकाल सकते हैं। सभी में देखो एक मेरी जो अप्रोच रही थी हर एक क्वेश्चन के अंदर में एक्सेलेरेशन निकालने की रही है, एक्सेलेरेशन निकला, मेरे लिए सारी चीजें कैलकुलेशन करना ईजी हो गया। उसके कंस्ट्रेंट को समझना कि किस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट्स का मूवमेंट रहेगा वो आपने समझा। बस फिर क्या था, जो चीजें आपने पढ़ी वही बार बार अब मैं रिपीट करता रहूंगा, velocity acceleration, velocity acceleration, distance displacement, बस। और कहानी यहाँ पर हमारी इसके साथ में आज खत्म होती है। नेक्स्ट लेक्चर में हम चीजों को और अच्छे डेप्थ में अच्छे क्वेश्चंस के साथ में समझेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.